नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल PERFECTION IAS में। BPSC mains को ध्यान में रखते हुए जीएस पेपर वन को हम लोग बारी बारी से कंप्लीट कर रहे थे। इसमें हम लोगों ने देखा हुआ था आर्ट एंड culture का पोर्शन, आर्ट एंड culture का पोर्शन। इसमें मैक्सिमम जो पोर्शन था मैंने कंप्लीट करा दिया था, जैसे कि पाल कला हो गया, मधुबनी चित्रकला हो गया, पटना कलम चित्रकला हो गया, ऐसे बहुत सारे पोर्शन को मैंने कंप्लीट करा दिया था। अब इसमें एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक छूट रहा था अड़तीस नंबर का, जिसका नाम है मौर्य कला। मौर्य कला। अब इस मौर्य कला के अंतर्गत इस अड़तीस नंबर में से मैक्सिमम मार्क्स को किस तरीके से आप गेन कर सकते हैं, इसके लिए दो चीज़ों पे विशेष ध्यान देना होता है। एक तो होता है आपके राइटिंग स्किल और दूसरा होता है कि इसमें आप कितने अधिक से अधिक जो डायमेंशन को आप बड़ा कर पाते हैं, जो कि मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं। तो मेरे साथ बिल्कुल बने रहिए, पढ़ाने का तरीका ठीक है मेरा वही रहेगा फ्लो चार्ट के माध्यम से। मौर्य कला, तो आप लोग हेडिंग डालिए यहाँ पे मौर्य कला। काफ़ी बहुत बड़े डायमेंशन के अंतर्गत हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग बात करेंगे भूमिका। अब इस भूमिका के अंतर्गत पूरा का पूरा आपको समझ में आएगा। हड़प्पा काल से हम लोग लिंक करने का प्रयास करेंगे कि आखिर मौर्य कला ने मानवीय कला को किस तरीके से बेहतर रूप देने का प्रयास किया। उसके बाद दूसरे नंबर पे हम लोग बात करेंगे यहाँ पे विशेषताएं। विशेषताएं या फिर इसका विस्तार के रूप में समझ सकते हैं, राजकीय प्रश्रय के रूप में समझ सकते हैं, या फिर इसको ठीक है जो भी स्वतंत्र कलाकार जो चित्रकार थे उस समय मौजूद, उनके द्वारा भी बहुत सारी कलाकृतियों को बनाया गया था। इन सारे ही रूपों में आप समझ सकते हैं। तो इसको मैं यहाँ पे दो भागों में बांट देता हूँ। एक तो हो जाएगा यहाँ पर राजकीय कला। राजकीय कला, राजकीय का कला का मतलब सिंपल सा मतलब है यहाँ पे, ठीक है, राजकीय प्रश्रय के द्वारा, अर्थात इसको दरबारी कला के रूप में भी आप समझ सकते हैं, दरबारी कला के रूप में भी समझ सकते हैं। अब इसमें शासकों के द्वारा यहाँ पे जो भी प्रश्रय दिया जा रहा था वैसे चित्रकारों को, ठीक है, जो कि अच्छे अच्छे जो भी आर्ट एंड culture के क्षेत्र में वो पूरी तरीके से डेवलपमेंट कर सकें। अब इसमें कोई इम्पोर्टेंट शासक हैं, जैसे कि यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य का नाम आ जाएगा, चंद्रगुप्त मौर्य का नाम आ जाएगा। इसके द्वारा बनाया गया दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर हम लोग हम लोग बात करें पाटलिपुत्र नगर का, तो किस प्रकार से इसका ठीक है विस्तार किया गया, और इसी के समय बनाया गया है इसके राजमहल में स्थित राजप्रसाद को। राजप्रसाद बहुत ही फेमस है, बहुत हम लोग विस्तार से देखेंगे। उसके बाद दूसरा शासक यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, अशोक। ध्यान रखिएगा अशोक। अब अशोक के द्वारा जो बनाई गई जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, खासकर स्तंभ की बात करें, जो भी अभी अभिलेख हो गया, ठीक है, स्तंभ के साथ साथ यहाँ पे स्तूप, इसके अलावा कुछ वेदिका भी इसके समय देखने के लिए मिल जाएगी। इसके अलावा गुहा बिहार की भी इसकी रचना, ठीक है, इसके द्वारा यहाँ पे करवाई गई है, गुहा बिहार की रचना। उसके बाद से हम जानेंगे, ठीक है, दशरथ के बारे में। दशरथ, दशरथ तो दशरथ कौन था, बिल्कुल आपको सिंपल सा लिंक करना है यहाँ पे, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य का यहाँ पे हो, हो जाएगा पौत्र, माने पोता अशोक, और अशोक का यहाँ पे पौत्र हो जाएगा दशरथ, ध्यान रखिएगा पौत्र, पौत्र, ठीक है। मैं यहाँ पे इंडिकेट कर दे रहा हूँ। अब दशरथ भी यहाँ पे देखेंगे तो खासकर, ठीक है, जो कुछ पहाड़ियों को काट के बनवाया गया, जैसे कि उधर नागार्जुन की पहाड़ियाँ हो जाएगा, उन सारे क्षेत्रों में देखने के लिए मिल जाएगा। तो इसके द्वारा भी कुछ गुहा बिहार की यहाँ पे रचना करवाई जाएगी। इसके अलावा कुछ कॉमन चीज़ है यहाँ पे इन शासकों के अंतर्गत देखेंगे तो कुछ यहाँ पे, ठीक है, जैसे कि कुछ सिक्कों का निर्माण आपको देखने के लिए मिल जाएगा, सिक्कों का निर्माण आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि पंच मार्क और आहत सिक्के का ही एक डेवलपमेंट रूप यहाँ पे आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो उसे भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे दूसरे नंबर पे कि जो भी यहाँ पे लोक कला के रूप में बनाया गया, लोक कला के रूप में, या फिर हम कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पे स्वतंत्र जो कलाकार होते थे जिनको राजकीय प्रश्रय नहीं मिलता था, स्वतंत्र कलाकारों के द्वारा, इन लोगों के द्वारा भी बहुत सारी यहाँ पे मूर्तियाँ बनाई गई। मूर्तियाँ के साथ साथ आप लोग देखेंगे तो मिट्टी के बर्तन हो गया, मिट्टी के बर्तन, मिट्टी के बर्तन के अलावा देखेंगे यहाँ पे तो कुछ मनके के भी यहाँ पे साक्ष्य मिलते हैं, ठीक है। मनके मतलब समझ रहे हैं ना, यहाँ पे जो भी आभूषण के क्षेत्र में, जैसे कि हड़प्पा काल वगैरह में आप लोगों ने सुना जरूर होगा। तो यहाँ पे मूर्तियाँ हो जाएगा, मिट्टी के बर्तन हो जाएगा, इसके अलावा यहाँ पे कुछ मनके हो जाएगा। इसके अलावा इन दोनों में एक कॉमन चीज़ मिलेगा और वो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा मूर्ति कला के क्षेत्र में। मूर्ति कला के क्षेत्र में खासकर हम लोग बात करेंगे सारनाथ स्तंभ की, तो जो भी उसमें मौजूद, ठीक है, जो भी शेर का जो चित्र है उसको कैसे बनाया गया या उस टाइप का बहुत सारा जो चित्र है देखेंगे तो कुछ राजकीय प्रश्रय के द्वारा भी मूर्ति कला को बढ़ावा दिया गया और कुछ स्वतंत्र कलाकारों के द्वारा भी, ठीक है, मूर्ति कला को बढ़ावा दिया गया। तो इसमें दोनों का दोनों, ठीक है, योगदान आपको देखने के लिए मिल जाएगी। उसके बाद हम लोग बात करेंगे यहाँ पे इसकी आलोचनात्मक परीक्षण की। आलोचनात्मक परीक्षण की यहाँ पे आलोचना किया जाता है या फिर हम लोग कह सकते हैं कि विदेशी प्रभाव के रूप में यहाँ पे दिखाया जाने का प्रयास किया जाता है। ईरान में उस समय शासक था, ठीक है, अखमनी साम्राज्य या फिर उसको, ठीक है, आर्किमिड एम्पायर के रूप में भी जाना जाता है। तो उससे यहाँ पे कंपेरिजन किया जाता है कि हो ना हो वहीं से सारा का सारा कॉपी किया गया है, ठीक है, मौर्यन लोगों के द्वारा। तो इसका आलोचनात्मक परीक्षण आप लोगों को किस प्रकार से इसको डिफेंड करके लिखना है, किन किन बिंदुओं पे, ठीक है, आलोचना की जाती है। तो एक बेहद ही बैलेंस, ठीक है, हम लोग इसका आलोचनात्मक परीक्षण करने की कोशिश करेंगे।
उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि मौर्य कला में जो भी आकृतियाँ थी इसका धर्म के साथ क्या संबंध था। धर्म के साथ यहाँ आपको संबंध स्टेबलाइज करने की कोशिश करना है। और उस समय धर्म तो सबसे फेमस धर्म वही था, बौद्ध धर्म। तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं बौद्ध धर्म के साथ मौर्य कला का संबंध। उसके बाद लास्ट में हम लोग बात करेंगे यहाँ पे समीक्षा या फिर यहाँ पे एक निष्कर्ष के रूप में आप समझ सकते हैं, समीक्षा या निष्कर्ष के रूप में। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा चुके होंगे कि कितना बड़ा डायमेंशन है। हर एक चीज़ को बेहद ही डिस, ठीक है, मैंने विस्तार से कवर कराने का प्रयास किया जाएगा ताकि किसी भी प्रकार का, ठीक है, समस्या ना हो, आसानी से आपको क्लासरूम में ही समझ में, ठीक है, अच्छी तरीके से आ जाए। तो चलिए हम लोग बारी बारी से हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग भूमिका की, भूमिका के, ठीक है। अब भूमिका के अंदर देखिए यहाँ पे बात करें तो बहुत ही ओरिजिन से हम लोग शुरुआत करते हैं। जैसे हम लोग बात करते हैं जब भी पाषाण काल से, पाषाण काल से, तो देखिए पाषाण काल से ही देखेंगे तो किसी न किसी रूप में कला हो गया या फिर समझ रहे हैं ना विज्ञान हो गया, हर एक के क्षेत्र में विकास होना यहाँ पे शुरू हो गया। जैसे कि अगर हम लोग बात करें पाषाण कला में तो देखिए आदि मानव के द्वारा बड़े बड़े अगर पत्थर का उपकरण बनाया गया तो उसको अपनी आवश्यकताओं के अनुरूप उसको ढाला गया। बड़े बड़े पत्थरों को भी एक शेप देने का प्रयास किया गया, चाहे वो शिकार के ही क्षेत्र में क्यों ना हो, चाहे अपने जीवन को आसान बनाने के ही क्षेत्र में क्यों ना हो। लेकिन हमने क्या देखा कि पाषाण काल से आगे जब हमने मध्य पाषाण काल में देखा तो मध्य पाषाण में खासकर इस कला के क्षेत्र में और अधिक हमें, ठीक है, एक बेहतर दृष्टिकोण दिखाई देता है। जो भी हथियार थे मेसोलिथिक एरा में आते आते छोटे छोटे उनके हो गए और अपनी आवश्यकताओं के अनुरूप हो गए, जो बहुत बड़ी बात थी। फिर हमने देखा यहाँ पे नौ पाषाण काल, नौ पाषाण काल, और नौ पाषाण काल में तो अब यहाँ पे जो भी आदि मानव था पूरी तरीके से एक तरीके से डेवलप हो चुका था, कृषि कार्य वगैरह हो गया। कृषि कार्य के साथ साथ यहाँ पे हम लोग आर्ट एंड कल्चर के टॉपिक को हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं, तो उसको भी ध्यान में रखना होगा कि यहाँ पे जो भी उनके हथियार थे, जो भी उनके, ठीक है, डेली यूज के जो भी यहाँ पे सामान हुआ करते थे, उस पर एक बहुत ही शानदार इफेक्ट दिखाई देता है हमें आर्ट एंड कल्चर का, चाहे मृद भांड ही क्यों ना हो, मिट्टी के, ठीक है, बर्तन हो गया या फिर चाहे वो हथियार हो गया, लकड़ी के हथियार से लेके पत्थर के हथियार से सब यहाँ पे बहुत शानदार तरीके से बनाया जाने लगा। फिर उसका एक हमें एक विकसित, ठीक है, जो स्वरूप हमें दिखाई देता है हड़प्पा काल में, हड़प्पा काल में हमें दिखाई देता है बेहद ही शानदार। आप कह सकते हैं कि हड़प्पा काल में हम लोग बात करते हैं जब भी कला या वास्तुकला का, कला या वास्तुकला, मैं बार बार बताता हूँ, ठीक है, कला का मतलब कला है, ठीक है, और वास्तुकला का मतलब किसी भी वस्तु पे बनाया गया, उत्कीर्ण किया हुआ, ठीक है, वो सब यहाँ पे वास्तुकला है। ये आपको बेहतर ही एक उच्च स्तर का आपको दिखाई देगा, उच्च स्तर का आपको दिखाई देगा। अभी भी देखिए वर्तमान में इसके पर्याप्त अवशेष जितना मिलना चाहिए था उतना नहीं है, लेकिन जितना भी अवशेष मिला हुआ है, चाहे वो मूर्तिकला के क्षेत्र में, चाहे वो भवन निर्माण के क्षेत्र में, चाहे वो ठीक है मनके के क्षेत्र में, अलग अलग क्षेत्रों में, ठीक है, जितना भी एविडेंस मिला हुआ है, तो अभी तक यही अनुमान लगाया जाता है कि एक बेहद ही एक उच्च स्तर पे इस, ठीक है, हड़प्पा काल में जो कला था, वास्तुकला था, हर एक क्षेत्र में डेवलप यहाँ पे कर चुका था। लेकिन ये तो पूरी तरीके से, ठीक है, ब्रेक लग गया, क्योंकि हड़प्पा काल के पतन होने के पश्चात इसकी जो निरंतरता है आने वाले समय में जितना डेवलपमेंट होना चाहिए था उतना नहीं हो पाया। खासकर पाषाण काल के बाद देखें ना कैसे यहाँ पे डेवलपमेंट हुआ हड़प्पा काल में, लेकिन अब इस हड़प्पा काल की निरंतरता आगे आपको दिखाई नहीं देगी, क्योंकि इस काल की सभ्यताएँ पूरी तरीके से नष्ट हो गई, बर्बाद हो गई, ख़त्म हो गई। अब इसके बाद से एक नया एरा आता है। अब इस नया एरा से ही आपको यहाँ पे, ठीक है, पूरी तरीके से लिंक करना होगा मौर्य काल को, और उस नया एरा का नाम है यहाँ पे वैदिक काल, वैदिक काल, ठीक है। और वैदिक काल से आप लोग देखेंगे पूरी तरीके से महाजनपद काल तक, तो यही ठीक है चलते रहता है महाजनपद काल तक। जैसे वैदिक काल में ही देखेंगे चाहे यज्ञों का बनाना, ठीक है, यज्ञों को किस तरीके से आग जलाने के लिए कहीं ना कहीं अगर उसमें, ठीक है, ईंटों को रख के बनाया जा रहा है तो वो भी कहीं ना कहीं आर्ट एंड कल्चर को यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है। धीरे धीरे महाजनपद काल आ गया, फिर यहाँ पे कला वास्तुकला के क्षेत्र में कुछ डेवलपमेंट और हमें दिखाई देने लगा, जैसे कि बहुत सारे साम्राज्यों में सिक्कों का प्रचलन धीरे धीरे बढ़ने लगा, आहत सिक्के जिसे बोला जाता था। तो इस चीज़ को आपको समझना है। तो महाजनपद काल तक आते आते आप देखेंगे तो फिर से एक निरंतरता कला के क्षेत्र में, इसे आप कह सकते हैं कला की शुरुआती चरण, कला की शुरुआती चरण। और इन इसी दोनों का जो मिला जुला जो रूप आपको देखने के लिए मिलेगा, वैदिक काल और महाजनपद काल का मिला जुला रूप आप देख, देखने के लिए मिलेगा मौर्य काल में, मौर्य काल में, ठीक है। अब यही हो गया मौर्य काल। और मौर्य काल ने क्या किया तो पूरी तरीके से मानव कल्पना को बेहतर आकार देने का प्रयास किया, मानव कल्पना को बेहतर आकार बनाने का, ठीक है, प्रयास किया। माने समझ रहे हैं ना, जो भी मानव ने सोचा यहाँ पे उसको साक्षात बनाने का प्रयास किया गया हर एक क्षेत्र में। इसीलिए मौर्य कला को यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ठीक है, या फिर मौर्य काल को कला के इतिहास में देखेंगे, ठीक है, कला के इतिहास में तो इसको युग युग विभाजक के रूप में रखा जाता है, युग विभाजक के रूप में रखा जाता है। आप समझ रहे हैं कि इसे युग विभाजक के रूप में क्यों रखा जाता है, क्योंकि ये दो युगों को क्या कर रहा है, बांट रहा है। यहाँ से इधर पूरी तरीके से ख़त्म हो गया और यहाँ से इधर अब क्या हो रहा है, अब देखिए यहाँ पे शुरू हो रहा है। आज वर्तमान में आप जितनी भी आप चीज़ें देख रहे हैं, कहीं न कहीं देखेंगे तो उसका जो ओरिजिन था कला या वास्तुकला के क्षेत्र में, ये मौर्य टाइम से ही धीरे धीरे डेवलपमेंट होना शुरू हो गया था, जो कि आज हमारे समाज में वही चीज़ें किसी न किसी, ठीक है, रूप में, विकसित रूप में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब इस समय क्या हुआ तो देखेंगे, चाहे हम लोग बात करें लकड़ी का, ठीक है, लकड़ी के मतलब समझ रहे हैं ना, लकड़ी में यहाँ पे उत्कीर्ण किया गया, बहुत सारा पत्थर हो गया, लकड़ी, पत्थर, धातु, इसके अलावा यहाँ पे पॉलिश, पॉलिश में यहाँ पे रंगों का प्रयोग किया जाने लगा। बहुतायत मात्रा में इन सब का जो अप्लाई आपको दिखाई देगा, जो अप्लाई इन लोगों ने किया वास्तुकला के क्षेत्र में, वास्तुकला के साथ साथ मूर्तिकला, सिक्का हो जाएगा सिक्कों के क्षेत्र में, जैसे कि इसमें, ठीक है, कुछ हद तक आपको कांसे और, ठीक है, कांसे के सिक्के भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। पेंटिंग का यहाँ पे प्रयोग किया है ज़बरदस्त मात्रा में, ठीक है। वास्तुकला में देखेंगे तो यहाँ पे नक्काशी का प्रयोग ज़बरदस्त तरीके से किया गया, अलंकरण का इसमें प्रयोग ज़बरदस्त तरीके से किया गया। तो इन सारे ही चीज़ों को देखिए लिंक करके एग्जाम में आपको लिखना होगा, चूँकि आपको यही समझना है मानव कला को यहाँ पे बेहतर रूप देने का प्रयास किया गया। चूँकि मौर्य काल की हम लोग बात कर लें आर्थिक या फिर राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक, इन सारे ही क्षेत्रों में देखेंगे तो मौर्य काल अपने आप में एक कंक्रीट, एक मील का सब मील का पत्थर साबित होता है। और किसी भी साम्राज्य में सारी चीज़ें जब तक अच्छा नहीं होगा कभी भी देखेंगे तो वहाँ पे, ठीक है, मानव कल्पना को, मानव कला को एक बेहतरीन प्रयास देने का प्रयास यहाँ पे ध्यान रखिएगा नहीं दिया जाता है। ये सारी चीज़ें अच्छी होगी तभी तो कोई अच्छी अच्छी चीज़ें बनवाएगा, समझिए इस चीज़ को। अब आइए हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं विशेषताओं को लेके। विशेषताओं को लेके अब इस विशेषताओं में मैंने दो चीज़ों का जिक्र किया था, या फिर इसको आप विस्तार कह सकते हैं। पहला था यहाँ पे राजकीय कला और दूसरा था यहाँ पे लोक कला। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे राजकीय कला का, राजकीय कला का, ठीक है, जिसका जो प्रश्रय यहाँ पे शासकों के द्वारा यहाँ पे दिया गया, शासकों के द्वारा दिया गया। और इसमें सर्वप्रथम जो शासक आएगा उसका नाम होगा चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। तो छोटा सा एक सब हेडिंग के रूप में आपको डालना है चंद्रगुप्त मौर्य की, चंद्रगुप्त मौर्य की, चंद्रगुप्त मौर्य की, ठीक है। बेहद ही शानदार, ठीक है, साम्राज्य इसने भी चलाया। और माना जाता है कि अशोक का एक बहुत बड़ा जो भाग, अगर अशोक में, ठीक है, कलिंग के युद्ध को हटा देंगे तो जितना बड़ा साम्राज्य मिलेगा कहीं ना कहीं वो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा ही, ठीक है, ऑक्यूपाई किया गया था। तो चंद्रगुप्त मौर्य का जो, ठीक है, अपने आप में जो नाम पर्याप्त है भारतीय इतिहास में, ध्यान रखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य। इसके समय दो चीज़ों का आपको कला एवं, ठीक है, वास्तुकला के क्षेत्र में देखने के लिए मिल जाएगा। एक तो यहाँ पे यहाँ का राजप्रसाद, राजप्रसाद, और दूसरा हो जाएगा यहाँ पे पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र की जो बसावट, भवन निर्माण को लेके, ठीक है, बिल्कुल ही हड़प्पा काल टाइप का आपको दिखाई देगा हर एक क्षेत्र में, राजप्रसाद और पाटलिपुत्र को लेके। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं जो काफ़ी चर्चा में रहता है, चंद्रगुप्त मौर्य का राजप्रसाद। राजप्रसाद एग्जाम में बार बार इसको पूछा जाता है, इसके राजप्रसाद को। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इसकी अवस्थिति की।
कहाँ है ये राजप्रसाद, सब तो समझ में आ ही गया होगा। इसकी अवस्थिति की बात करें तो ये वर्तमान में कहाँ मिल जाएगा आपको, पटना में। पटना में क्षेत्र है, उस क्षेत्र के नाम से आप लोग भली भांति परिचित होंगे, कुम्हरार का क्षेत्र, ठीक है, कुम्हरार का क्षेत्र लगभग N M C H Nalanda medical college के आसपास का ही जो क्षेत्र है, ठीक है, कुम्हरार। यहाँ पे आपको देखने के लिए मैं अगर मिल, मिल जाएगी बहुतायत मात्रा में लकड़ियों से बनी कलाकृति, लकड़ियों पे, ठीक है, जो भी कलाकृतियों का निर्माण किया गया है। जैसे कि कुछ अगर हम लोग एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पे फर्श हो गया या फिर इसकी छत हो गया। फर्श और छत में देखेंगे, ठीक है, तो लकड़ी का बहुतायत प्रयोग किया गया है, लकड़ी का बहुतायत प्रयोग किया गया है। इसके अलावा यहाँ पे एक और चीज़ मिली हुई है, चालीस पॉलिशदार चमकदार, चालीस पॉलिशदार चमकदार पाषाण स्तंभ मिला हुआ है, पाषाण स्तंभ। और मौर्यकालीन पाषाण स्तंभों की, ठीक है, सबसे बड़ी खासियत होती थी कि लगता था कि एकात्मक है, एक ही पत्थरों पे बनाया गया है और उसमें थोड़ा बहुत, ठीक है, नक्काशी वगैरह भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो पाषाण स्तंभ ये सबसे बड़ी इसकी खासियत थी, ठीक है, कि चमकीला, ध्यान रखिएगा चमकीला, यहाँ पे मैंने एक शब्द जोड़ा है यहाँ पे, चमकदार पाषाण स्तंभ यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी। उसके बाद, ठीक है, हम लोग इसके उल्लेखों की बात करें, चूँकि इतना बड़ा ये राजप्रसाद है, कुछ यहाँ पे इतिहासकार लोग आएगा, ठीक है, उस समय का, और बताएगा इसके बारे में। जैसे कि इसके उल्लेखों में सर्वप्रथम नाम आता है मेगस्थनीज का, मेगस्थनीज का, ठीक है। तो यूनानी यात्री था जो आपको पता होना चाहिए, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया हुआ था, तो बहुत अधिक इसने बड़ाई किया है चंद्रगुप्त मौर्य की और चंद्रगुप्त मौर्य के, ठीक है, संबंधित साम्राज्य की, ठीक है, सारे ही चीज़ों को बताया है इसने। तो मेगस्थनीज बोलता है कि देखो भाई, ये जो राजप्रसाद है ना, समझ रहे हैं, ये मानव जाति का सबसे महान, ठीक है, कृति है। बोलता है यह मानव जाति की सबसे महान कृति, सबसे महान कृति, ठीक है, इस राजप्रसाद को बोलता है। तो आपको लगना चाहिए अब भाई ऐसे बातें किया जा रहा है, रे राजप्रसाद है क्या? तो देखिए राजप्रसाद का मतलब होता है, सिंपल भाषा में देखा जाए तो इसको बोला जाता है सभा भवन, जहाँ शासक, ठीक है, सभा करता है, शासक जहाँ बैठता है, सभा भवन। बाकायदे इसका साइज मिला है 140 इंटू, ठीक है, 120 फीट का, लंबाई गुणे चौड़ाई के रूप में इसे आप समझ सकते हैं। इतने बड़े, ठीक है, एरिया में, ठीक है, इसको बनाया गया था उस समय। तो अब समझ रहे हैं यहाँ पे क्या बोल रहा है मेगस्थनीज कि मानव जाति की ये सबसे महान कृति है, अभी तक ऐसा कहीं कुछ बनाया ही नहीं गया था। वही एक और, ठीक है, यूनानी ही इतिहासकार होता है एरियन, ध्यान रखिएगा एरियन। एरियन उस समय, ठीक है, दुनिया के सबसे प्रसिद्ध नगरों की इससे कंपैरिजन करता है। एक नगर था यहाँ पे सुसा और दूसरा नगर था यहाँ पे एक बतना। एक बतना बोलता है एरियन कि भाई इससे भी कहीं सुंदर, ठीक है, पाटलिपुत्र का अर्थात चंद्रगुप्त मौर्य का यहाँ पे राजप्रसाद है। वहीं आगे चल के मौर्य साम्राज्य के बाद से यहाँ पे पतंजलि का भी आगमन होगा, आपको याद होगा, ठीक है। शुंग वंश जो कि पुष्यमित्र शुंग का, ठीक है, इनके द्वारा अश्वमेघ यज्ञ भी कराया गया था। पतंजलि के द्वारा भी यहाँ पे बोला जाएगा, ठीक है, कि अपने आप में, ठीक है, एकदम आकर्षक चीज़ है, आकर्षक, ठीक है। और एक व्यक्ति का और नाम यहाँ चीनी यात्री का नाम आएगा, फाह्यान का नाम आएगा। फाह्यान बोलेगा कि हो ना हो, इसको मनुष्यों के द्वारा इसको बनाया नहीं गया है, इसको ईश्वर के द्वारा, देवों के द्वारा इसका निर्माण किया गया है, देवों के द्वारा इसका निर्माण किया गया है। अब इतनी सारी बातें सुन रहे हैं तब देख लीजिए कि बना कैसे था, तो इसकी विशेषताओं के रूप में आपको समझने की ज़रूरत है, विशेषताओं के रूप में समझने की ज़रूरत है। तो कुछ इस टाइप की इसकी संरचना थी, लगभग देखेंगे तो आयताकार टाइप का इसे, ठीक है, ऐसे। सबसे बड़ी इसकी जो खासियत थी यहाँ पे, जो पिलर, लगभग बोला जाता है कि 84 पिलर, एकदम एकदम समझ रहे हैं ना, चौरासी पिलर इसमें लगाया गया था, इतनी सुंदर तरीके से, ठीक है, लगभग चौरासी पिलर। तो मैं यहाँ पे संख्या लिख देता हूँ, चौरासी पिलर वाला, ठीक है, आप कह सकते हैं एक विशाल कक्षा के रूप में यह मौजूद था, विशाल कक्षा के रूप में मौजूद था। अब कक्षा है यहाँ पे तो कुछ न कुछ इधर लगा जरूर ही होगा, ठीक है। तो जो भी यहाँ पे इस पर, ठीक है, पिलर जो होता था, इसमें बताया गया है कि इसमें सोने की, ठीक है, लट्टा या फिर चांदी की जो चित्रीय, चांदी से बने जो चित्र हैं, सोने का लट्टा, सोने का लट्टा हर एक पिलर में, या फिर चांदी की, ठीक है, विभिन्न प्रकार के जो भी वस्तु है, ठीक है, उस उनके यहाँ पे चित्रों को भली भांति हर एक पिलर में इसको बनाया गया है सजावट के रूप में। इसके ऊपर कुछ है नहीं, जैसे पिलर के ऊपर होता है ना, मतलब किसी प्रकार का आ, मतलब आ, जंतुओं का चित्र हो गया, जानवरों का चित्र हो गया, कोई भी नहीं, सीधे ये पिलर यहाँ पे खड़ा है। बाकायदे इस साइड पे कोने में बत, बताया गया है कि यहाँ पे शासक का बैठने के लिए जो भी राज सिंहासन होता था यहाँ पे लगा रहता था, और नीचे बैठने के लिए जो भी मंत्रियों के लिए, ठीक है, बैठने के लिए यहाँ पे लगा रहता था। तो बहुत ही शानदार तरीके से इसको यहाँ पे, ठीक है, बताया गया है, दिखाया गया है, ठीक है। तो इसको आप लोग यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इस टाइप की संरचना आपको बता देना है। इसी की जो फर्श है और इसकी जो छत है, बोला गया लकड़ी से यहाँ पे बनाया गया था, लकड़ी से बनाया गया था, जो आज भी इसका जो एविडेंस है, ठीक है, वर्तमान में कुम्हरार के क्षेत्रों में देखने के लिए मिल जाएगी। अब यहाँ पे दूसरी हम लोग बात करते हैं पाटलिपुत्र की, कि पाटलिपुत्र के बारे में यहाँ पे क्या वर्णन किया गया है, क्यों इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है।
पाटलिपुत्र की, ठीक है। तो इसका जो उल्लेख आपको देखने के लिए मिल जाएगा, उल्लेख मेगस्थनीज की इंडिका में, मेगस्थनीज के लिखी गई जो बुक है इंडिका। लेकिन ध्यान रखिएगा ये जो इंडिका है अपने मूल स्वरूप में नहीं है, ठीक है। मेगस्थनीज ने जो बुक लिखा हुआ था इंडिका, वो तो बहुत पहले ही, ठीक है, बर्बाद हो गया, ख़त्म हो गया। अब उसका संशोधित वर्जन है जो कहीं ना कहीं इसमें कुछ, ठीक है, जरूर हो सकता है कुछ मॉडिफिकेशन इसमें किया गया होगा। मेगस्थनीज ने नगर की विशालता और नगर नियोजन पर बल दिया है, नगर की विशालता और यहाँ पे नगर नियोजन पे बल दिया है, नगर नियोजन पे बल दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे हड़प्पा काल में, हड़प्पा काल का आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा कि नगरीय जो सभ्यता कितनी यहाँ पे, ठीक है, विकसित थी, कुछ उसी प्रकार का यहाँ आपका देखने के लिए मिल जाएगा। तो इसकी विशेषताओं में आप, ठीक है, नंबर वन आप लोग देखेंगे, थोड़ा सा आप, ठीक है, मान के चलिए कि ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र है ये, ठीक है, सपोज करिए कि ये वही जो क्षेत्र है ये पाटलिपुत्र का क्षेत्र है, पाटलिपुत्र का जहाँ शासक रहता है। तो बोलता है कि चारों ओर उसने क्या किया था शासक ने, तो प्राचीर और दुर्ग का निर्माण किया था, प्राचीर और दुर्ग का निर्माण करवाया था। फिर बोलता है कि बीच बीच में, ये देख रहे हैं ना जगह जगह पे, बीच बीच में यहाँ पे जो खाली जगह छोड़ा गया था, बीच बीच में खाली जगह छोड़ा गया था, खाली जगह छोड़ा गया था। चूंकि ये प्राचीर है, दुर्ग है, बहुत ऊंची होगी और बीच में यहाँ पे छोड़ा गया था खाली जगह तीर को चलाने के लिए, तीर को चलाने के लिए ताकि कोई भी दुश्मन आए तो उसको यहाँ पे मार गिराया जाए, ठीक है। तो इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, अगर आप आएंगे वर्तमान में, ठीक है, चाहे आप, ठीक है, दिल्ली में आ जाइए लाल किला को, तो आपको बीच बीच में तोप या फिर बंदूक रखने की जगह देखने के लिए आपको मिल जाएगी। चारों ओर बोलता था कि यहाँ, ये देख रहे हैं ना, यहाँ पे चारों ओर यहाँ पे खाई बनाया जाता था, खाई सब ये आपको लाल किला में देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे चारों ओर ध्यान रखिएगा, खाई बनाया जाता था, चारों ओर खाई, ठीक है, जिसकी गहराई होती थी साठ फीट गहरी और इसकी चौड़ाई होती थी लगभग 600 फीट। बाहुबली मूवी आप लोगों ने जरूर देखा होगा, देखते होंगे ना किस प्रकार से मेन दरवाज़ा के नीचे, ठीक है, बहुत बड़ा खाई होता था, पानी उसमें होता था भर के। और फिर नगर में प्रवेश द्वार के लिए मान के चलिए किसी भी डायरेक्शन में अगर सपोज करिए कि यहाँ से अगर एंट्री हो रही है, एंट्री हो रही है, तो प्रवेश यहाँ पे द्वार बनाया गया था, प्रवेश द्वार बनाया गया था और हर जगह इसके ऊपर 570 टावर लगाया गया था, 570 टावर ऊपर, ताकि और भव्य देखे, टावर के रूप में आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो कुछ इसी प्रकार की विशेषताओं को आपको वर्णन करना है। ऐसे देखिए इमेज के माध्यम से दिखाने से वो चीज़ें क्लियर हो जाती है क्लासरूम में, ठीक है। तो इसीलिए मेरा प्रयास रटाने में नहीं बल्कि समझाने में होता है, थोड़ा आपको समय देना होगा, सारी की सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब यहाँ पे हम लोग दूसरे शासक की बात करते हैं, यहाँ पे अशोक की, अशोक की।
ठीक है, क्योंकि कुछ भी हो, चंद्रगुप्त मौर्य वगैरह कुछ भी हो, ठीक है, नाम तो यहाँ पे अशोक का ही आता है। तो अशोक के द्वारा बनाई गई जो भी यहाँ पे कलाकृतियाँ हैं, जैसे कि सबसे पहले हम लोग बात करेंगे स्तंभ की, ध्यान रखिएगा, सबसे पहले बात करेंगे स्तंभ की। तो स्तंभ एक पिलर के रूप में समझ सकते हैं, पिलर होता था और चोटी पर इसके पशु की आकृति होती थी, पशु की चोटी पर पशु आकृति होती थी, जैसे कि सांड हो गया, शेर हो गया, हाथी हो गया। अब ये स्तंभ आपको दो प्रकार का देखने के लिए मिल जाएगा। एक तो हो जाएगा यहाँ पे लिपिबद्ध, लिपिबद्ध का मतलब समझ रहे हैं ना यहाँ पे कि बिल्कुल कुछ न कुछ उसमें लिखा गया होगा, लिपिबद्ध। जैसे कि यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल के रूप में समझ सकते हैं, दिल्ली मेरठ, इन सारे ही स्तंभों से आप लोग भली भांति पार मतलब परिचित होंगे। इसमें फिरोज शाह तुगलक का नाम आएगा, अकबर का नाम आएगा, सब आगे चल के इन शासकों ने, ठीक है, उस स्तंभ को एक जगह से लेकर दूसरे जगह स्थानांतरित भी करवाया। दिल्ली मेरठ हो गया, दिल्ली टोपरा हो, हो गया, इलाहाबाद स्तंभ हो गया, इलाहाबाद, ठीक है, स्तंभ। इसी में प्रयाग प्रशस्ति का भी जिक्र मिलता है, जो कि, ठीक है, जो हरिसेन के द्वारा समुद्रगुप्त का दरबारी का भी था, बहुत ही इसमें बढ़ा चढ़ा के लिखवाया गया था। रामपुरवा का स्तंभ हो जाएगा, सारनाथ, इसके अलावा यहाँ पे लुम्बिनी, इसके अलावा यहाँ पे लुम्बिनी, ठीक है। तो इन सारे ही जगहों पे आपको लिपिबद्ध स्तंभ देखने के लिए मिल जाएगा। लिपिबद्ध स्तंभ बेसिकली यहाँ पे होता क्या था, तो शासक का फरमान कर सकते हैं, जैसे वर्तमान में, ठीक है, कोई भी अगर, ठीक है, चीज़ों को अगर बताना होगा लोगों को तो संविधान के माध्यम से, कानून के माध्यम से बता दिया जाता है। तो उस समय शासक, ठीक है, इन स्तंभों का प्रयोग करते थे, बहुत सारे जो अभिलेख जो होता था उसका प्रयोग करते थे, उसमें बाकायदा कुछ सिंबॉलिक चित्र भी बनवाते थे और फिर, ठीक है, वो वो चीज़ों को लोगों के पास पहुंचाने का प्रयास करते थे। तो यही था यहाँ पे, ध्यान रखिएगा इन सारे ही चीज़ों को। दूसरा था यहाँ पे सादा स्तंभ। सादा स्तंभ इसमें कुछ लिखा हुआ नहीं होता था, ठीक है, सादा स्तंभ बिल्कुल प्लेन, जैसे कि बसाड़ हो गया। इसके अलावा यहाँ पे हो जाएगा कोसरा, बसाड़ और कोसरा में बिल्कुल सादा स्तंभ। उसके बाद हम लोग बात करें यहाँ पे स्तूप की, तो स्तूप माना जाता है कि अशोक के द्वारा चौरासी हजार से अधिक, चौरासी हजार से अधिक स्तूपों का निर्माण करवाया गया, जिसमें सबसे फेमस स्तूप माना जाता है सांची का स्तूप। सांची का स्तूप जिसको यूनेस्को साइट में शामिल किया गया है, यूनेस्को में शामिल किया गया है, ठीक है। इसके अलावा पाषाण वेदिका आपको देखने को मिल जाएगी, पाषाण वेदिका आपको देखने के लिए मिल जाएगी। माना जाता है, ठीक है, कि इसका जो भग्नावशेष जो मिला हुआ है, ठीक है, चाहे वो सारनाथ का हो चाहे बोध गया का हो, वहाँ का, ठीक है, जो भी पाषाण जो वेदिका है, वेदिका समझ रहे हैं ना, यहाँ पे स्तूप के ऊपर बनाया जाता था या फिर विहारों के आसपास बनाया जाता था वेदी के रूप में टिकने के लिए। तो कुछ यहाँ पे चमकीला वेदिका यहाँ पे मिला हुआ है पाटलिपुत्र की खुदाई में, तो इसकी भी हम लोग चर्चा कर लेंगे, पाषाण वेदिका। और यहाँ पे एक हो जाएगा गुहा विहार, बहुत इंपॉर्टेंट है गुहा विहार। बहुत सारे गुहा विहारों का आपको, ठीक है, नाम यहाँ पे जानने के लिए मिलेगा, उसमें मौजूद छोटी-छोटी जो विहार है उसके भी बारे में जानने के लिए मिलेगा। विहार का मतलब क्या होता है? तो भिक्षुओं का निवास स्थान, भिक्षुओं का निवास स्थान। जैसे कि देखेंगे शुरुआत में आजीवक जो भिक्षुक होते थे वे भी इन गुफा विहारों में रहते थे, फिर बौद्ध वाले आ गए वे भी रहने लगे, जैन वाले आ गए ये सब भी रहने लगे, ठीक है। तो यहाँ पे भिक्षुओं का निवास स्थान होता है, जैसे कि बिहार में आपको देखने के लिए मिल जाएगा बराबर की गुफा, नागार्जुनी गुफा में, नागार्जुनी गुफा में या फिर नागार्जुनी पहाड़ी में, ठीक है, जो कि वर्तमान में आपको मिल जाएगा जहानाबाद में, नागार्जुनी पहाड़ी जहानाबाद में, ठीक है। तो सबको हम लोग बारी बारी से यहाँ पे देखेंगे। चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इसके स्तंभों की। बिल्कुल ही मेरे साथ, ठीक है, आप लोग बने रहिए, सारे चीज़ों को यहाँ पे लिख लिख के आपको समझाया जाएगा। तो नंबर वन यहाँ पे हो जाएगा स्तंभ। अब स्तंभ में आपको कोताही नहीं बरतना है, तुरंत कॉपी पेन निकालना है और मेरे साथ बनाना है ताकि एक ही बार में आप लोगों की सारी की सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। तो स्तंभ बनाने के लिए सबसे पहले उसका क्या चाहिए, चौड़ा आधार चाहिए, चौड़ा यहाँ पे आधार, तो यहाँ पे हो जाएगा आधार। उसके बाद से यहाँ आपको, ठीक है, नीचे आधार की तरफ चौड़ा होना चाहिए, ऊपर ज्यों ज्यों जाएंगे, ठीक है, इधर पतला होना चाहिए। तो कुछ इस टाइप का संरचना, सॉरी थोड़ा ये टेढ़ा हो गया है, इस टाइप की कुछ संरचना आपको यहाँ पे बनाना है, ठीक है। तो इधर आप क्या देख रहे हैं कि ज्यों ज्यों हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, इसमें देख रहे हैं ना यहाँ पे ये पतला होते जा रहा है, पतला होते जा रहा है। इसी को यहाँ पे बोला जाता है गवादम लाट, गवादम लाट, ठीक है। इसी को कहीं आपको तना भी देखने के लिए मिल जाएगा, तना। ऊपर जाएंगे यहाँ पे तो यहाँ पे कुछ इस टाइप की आकृति आपको देखने के लिए मिला जा मिल जाएगी, जिसको बोला जाता है मेखला, मेखला। और मेखला के जस्ट ऊपर, ठीक है, आपको मिल जाएगा उल्टा कमल, उल्टा कमल। तो कमल बनाने तो मुझे बहुत अच्छा नहीं आता है, आ, लेकिन थोड़ा बहुत इशारा करेंगे तो एक कमल टाइप का आपको यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा कमल, ठीक है। कैसा कमल है आपको बताना है, उल्टा कमल, उल्टा कमल। इसी को अवांगमुखी कमल भी बोला जाता है, अवांगमुखी कमल।
अवांगमुखी कमल, ठीक है, उल्टा कमल। उसके बाद ये बीच का जो इलाका है छोटा सा इस टाइप का होता है, ठीक है, इसे इसको बोला जाता है कंठ, कंठ। और इसके ऊपर एक बेस के आधार पे, ठीक है, इसका एक आधार टाइप का इधर चौकी बना होता है इस टाइप का, इसको बोला जाता है चौकी। इसी चौकी में देखेंगे तो कई प्रकार की आपको आकृति देखने के लिए मिल जाएगी, जैसे बीच में हो जाएगा, ठीक है, जो धर्म चक्र परिवर्तन का चिन्ह हो जाएगा। इसके अलावा इधर, ठीक है, घोड़ा का चिन्ह, इधर हाथी का चिन्ह, वृषभ का चिन्ह आपको देखने के लिए मिल जाएगी। फिर इसके ऊपर बनाया जाता है पशु की आकृति, ध्यान रखिएगा पशु की आकृति यहाँ पे बनाई जाती है। तो यहाँ पे मैं शेर का चित्र में बना देता हूँ, कुछ इस टाइप का आपको समझ जाना है, ठीक है, शेर का चित्र, ठीक है। तो यहाँ पे पशु की आकृति आपको देखने के लिए मिल जाएगी। पशु की आकृति में मैं यहाँ पे बना दे रहा हूँ शेर, ध्यान रखिएगा शेर। शेर का कुछ सिंबॉलिक मतलब होता है, खासकर जो सारनाथ स्तंभ में बना हुआ हुआ है उसको बोला जाता है अहिंसक मुद्रा में शेर है, अहिंसक मुद्रा में शेर को दिखाया गया है। और शेर को क्यों, तो शेर को अलग अलग प्रतीकों के रूप में दिखाया गया है। शेर देखिए इतनी ताकतवर होने के बाद भी अपने शक्ति पे कंट्रोल करता है, कितना उस पर ठीक है पेशेंस होता है, संयम होता है, अपनी नैतिकता का भी पूरी तरीके से, ठीक है, ये मतलब कह सकते हैं एक मैसेज देता हुआ नजर आएगा कि शेर देखते होंगे दूसरे का शिकार जल्दी, ठीक है, मतलब छीनता भी नहीं है, या फिर दूसरे पशुओं के द्वारा किया गया शिकार को शेर उसे कंज्यूम भी नहीं करता है। तो ये सारी की सारी शेर की जो बातें हैं, ये सारी बातें ही शेर को जंगल का कहीं ना कहीं देखेंगे तो ठीक है, मतलब जंगल का राजा बनाता है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा अहिंसक मुद्रा में, ध्यान रखिएगा अहिंसक मुद्रा में जो भारत की कहीं ना कहीं विदेश नीति को, भारत की विदेश नीति को भी यहाँ पे इंडिकेट कर दी है कि भारत खुद एक परमाणु संपन्न देश होने के बाद भी दूसरे पे फर्स्ट, ठीक है, नो फर्स्ट यूज की पॉलिसी पे चलता है, भारत की विदेश नीति को दर्शाता है। लेकिन हाल ही में जब बना हुआ था, जब ठीक है भारत का दूसरा नया संसद भवन बिस्टा, तो उसमें एक दहाड़ते हुए चित्र का, ठीक है, शेर के चित्र का अंकन किया गया था, जो आप लोगों ने न्यूज में जरूर सुना होगा। तो ऐसा बोला जाता है कि देखो भारत की जो विदेश नीति है आक्रामक विदेश नीति की तरफ चल पड़ा है। खैर, तो यहाँ पे थोड़े इसके बारे में हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। बिल्कुल इसको आप लोग ध्यान से देखेंगे तो यह लाल बलुआ पत्थर से बनता था, लाल बलुआ पत्थर से, ध्यान रखिएगा लाल बलुआ पत्थर से, ठीक है, बनते हुए आपको मिल जाएगा। ये लाया कहाँ से जाता था, तो यूपी में। यूपी में दो क्षेत्र है, एक तो क्षेत्र है यहाँ पे चुनार का और दूसरा क्षेत्र है यहाँ पे मथुरा का। चुनार और यहाँ पे दूसरा क्षेत्र हो जाएगा यहाँ पे मथुरा का। बिल्कुल ही आपको देखने के लिए मिल जाएगा गोलाकार, ध्यान रखिएगा गोलाकार, एकदम गोल, ठीक है। इसकी हम लोग लंबाई की बात करें तो लगभग 20 फीट से लेकर 50 फीट ऊंचाई तक, ऊंचाई तक, ठीक है। वजन की बात करें तो लगभग 50 टन के आसपास। दूर से देखेंगे तो लगेगा कि यह एकात्मक है, एक ही पत्थर इसमें आपको दिखाई देगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इसकी सबसे बड़ी खासियत है इसमें जो चमकदार जो पॉलिश लगा दिया जाता है, चमकदार पॉलिश का जब प्रयोग किया जाता है तो लगता है, ठीक है, बीच में जो ज्वाइंट होता है वो ढक जाता है, ठीक है। चमकदार यहाँ पे पॉलिश, ठीक है, खासकर इसमें धातु का पॉलिश, ठीक है, लगाया जाता है। और इसमें और ध्यान रखिएगा, इसको सजाया जाता है, सजाने के लिए या फिर किसी भी प्रकार का संदेश इसमें, ठीक है, देने के लिए पशुओं का प्रयोग किया जाता है। पशुओं का प्रयोग भी इस स्तंभ में किया जाता है। तो इतना आप लोगों को आइडिया हो गया होगा कि स्तंभ में इतनी बातें पर्याप्त हैं। यही होता है पूरा पूरा स्तंभ, ठीक है। तो इसे आप लोग एग्जाम में बना के जरूर आइएगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे कि इन स्तंभों में देखेंगे तो एक मूर्ति लगा हुआ है, ध्यान रखिएगा, इन स्तंभों में एक मूर्ति लगा है। तो ये मूर्ति कला को भी हम लोग यहीं पे, ठीक है, कवर करने का प्रयास करते हैं। मूर्ति कला अभी मैंने आपको दिखाया था ना, यहाँ पे जो मूर्ति, यहाँ जो बना हुआ है मूर्ति, इस मूर्ति के बारे में हम लोग जान लेते हैं, मूर्ति कला, ठीक है। तो माना जाता है कि हड़प्पा सभ्यता के बाद देखिए पहली बार जो व्यवस्थित जो मूर्ति कला है हमें इसी समय दिखाई देगा। हड़प्पा सभ्यता के बाद, हड़प्पा सभ्यता के बाद देखेंगे तो व्यवस्थित जो मूर्ति कला, व्यवस्थित मूर्तिकला इसी मौर्य काल में आपको दिखाई देगा। ये क्या होता था तो स्तंभ के ऊपर, ध्यान से देखते चलिए, स्तंभ के ऊपर देखेंगे यहाँ पे, ठीक है, स्तंभ के ऊपर एक पशु आकृति इसमें लगी होती थी, पशु आकृति होती थी। अब ये जो पशु आकृति है किसी न किसी रूप में देखे देंगे तो ये राजकीय कला को इंडिकेट कर रही है, राजकीय कला को इंडिकेट कर रही है। इसमें बुद्ध से संबंधित चीज़ों को बनाया जाता था, खासकर अशोक के समय। चाहे हम लोग बात करें सिंह की, वृषभ हो गया, बैल हो गया, इन सब के बारे में यहाँ पे, ठीक है, बनाया जाता था। जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे देखें स्तंभ में, एग्जाम्पल के रूप में तो हम लोग एग्जाम्पल ले लेते हैं यहाँ पे सारनाथ का, सारनाथ का स्तंभ, ठीक है, उसके ऊपर जो मूर्ति लगी हुई है तो देखेंगे सारनाथ के में, ठीक है, तो उस सबसे ऊपर जो आपको पिलर पे चार सिंहों वाली मूर्ति देखने के लिए मिल जाएगी। और चौकी के ऊपर, चौकी के ऊपर मैंने यहाँ पे बताया हुआ था, ये जो चौकी है इसी पे आपको विभिन्न प्रकार का चिन्ह भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, चौकी के ऊपर यहाँ पे बैल, बैल हो गया, इसके अलावा हाथी, घोड़ा, ठीक है, सिंह। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट चीज, बीच, बीच में धर्म चक्र परिवर्तन, धर्म चक्र परिवर्तन। अब याद करिए बुद्ध का जो धर्म चक्र परिवर्तन, जब बुद्ध ने पहली बार, ठीक है, शिक्षा ग्रहण करने के बाद पहली बार जब उपदेश दिया था, उसी को बोला गया धर्म चक्र परिवर्तन। तो सारी की सारी जो बातें हैं देखेंगे तो किसी न किसी रूप में देखेंगे तो बुद्ध के जीवन का प्रतीक के रूप में, बुद्ध के जीवन का प्रतीक के रूप में इसको यहाँ पे दिखाया जाता है। धर्मचक्र परिवर्तन इसी को तो वर्तमान में देखिए भारत सरकार के द्वारा शामिल किया गया है तिरंगे झंडे के बीचों बीच, देख रहे हैं ना, इसमें 24 तिलियां लगी होती है, 24 तिलियां आप लोग काउंट कर लीजिएगा, ठीक है, लगी होती है, जो कि समय का सूचक है। 24 तिलियां, ठीक है, टाइम 24 घंटे, ठीक है, चलता रहना चाहिए। अब यहाँ पे इसमें कुछ हम लोग बात कर लेते हैं बिहार की भूमि में, बिहार की भूमि में कुछ इंपॉर्टेंट तथ्यात्मक चीज़ें हैं, इसे आपको ध्यान में रखना होगा। जैसे कि यहाँ पे हम लोग बात करते हैं लौरिया नंदनगढ़ के, लौरिया नंदनगढ़ के, तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा सिंह की मूर्ति, ध्यान रखिएगा सिंह की मूर्ति, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे लौरिया अरेराज हो जाएगा, एक हो जाएगा लौरिया अरेराज, ये आपको देखने के लिए मिलेगा पूर्वी चंपारण में, और ये है लौरिया नंदनगढ़, ठीक है, पश्चिमी चंपारण में, ठीक है। तो लौरिया अरेराज में आपको हो जाएगा यहाँ पे वृषभ बैल का चिन्ह। इसी के अलावा कुछ और भी देख लेते हैं। इसके अलावा बसाढ़ में जैसे सिंह का चिन्ह हो जाएगा, सिंह। और उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में एक जगह का नाम है संकिसा, संकिसा में सिंह की मूर्ति आपको देखने के लिए मिल जाएगी। इसके अलावा एक और जगह है बिहार में ही रामपुरवा, रामपुरवा, यहाँ पे आपको बैल की आकृति देखने के लिए मिल जाएगी। इसे आप लोग ध्यान में जरूर रखिएगा, ठीक है। तो किस प्रकार से इसका निर्माण कराया जाता था, तो I hope आप लोगों ने समझ लिया होगा। बहुत ही सुंदर तरीके से आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, इसका निर्माण यहाँ पे कराया जाता था। अब आइए हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट बात करते हैं स्तूप की। अब चूंकि यहाँ पे स्तंभ के बाद नेक्स्ट जो सेगमेंट था वो था यहाँ पे स्तूप, तो अगला आपको हेडिंग डालना है स्तूप, ठीक है। तो देखिए शुरुआत में अशोक के द्वारा माना जाता है कि जो स्तूप का बनवाया गया बुद्ध के जीवन उत्सव मनाने के लिए, स्तूप शुरुआत में जो बनाया गया बुद्ध के, ठीक है, जीवन उत्सव को मनाने के लिए, उन्हें होता है ना बर्थडे टाइप का जीवन उत्सव को मनाने के लिए। लेकिन आगे चल के यही जो स्तूप है बौद्ध परंपरा का पूरी तरीके से ये हिस्सा बन गया और आगे चल के अशोक ने इसी स्तूप को धम्म का भी, ठीक है, प्रचार प्रसार के लिए अशोक के द्वारा धम्म जो चलाया गया था इसका भी यहाँ पे हिस्सा बनाया गया। तो तीन इसके, ठीक है, कह सकते हैं कि शुरुआती तौर पे उद्देश्य था बुद्ध के जीवन उत्सव को मनाने के लिए अशोक के द्वारा बनवाया गया हुआ था। बाद में यह चल के बौद्ध का हिस्सा बन गया, बौद्ध धर्म का, और अशोक ने भी धम्म का प्रचार प्रसार करने के लिए स्तूपों का सहारा लिया। अब थोड़ा स्तूप के बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। सबसे पहले इसके बारे में जानेंगे हम लोग, इसका अर्थ क्या है, ठीक है, अर्थ, ठीक है। तो कह सकते हैं कि ये भी जो है स्थापत्य कला का, स्थापत्य कला का प्रमुख अंग के रूप में आप इसे समझ सकते हैं। और देखिए ये हुआ कैसे है, थोड़ा इसके बारे में आपको, ठीक है, जानकारी ले लेना चाहिए। तो माना जाता है देखिए कि जब, ठीक है, बुद्ध को मोक्ष की प्राप्ति हुई, महानिर्वाण की प्राप्ति हुई, आपको ध्यान होगा, मोक्ष की जो बुद्ध की जो प्राप्ति हुई कुशीनगर में हुई, उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में। अब जैसे यहाँ पे बुद्ध को मोक्ष की प्राप्ति हुई, मैंने सिंपल भाषा में कहें, ठीक है, तो बुद्ध की जब मृत्यु हो गई तो देखिए बुद्ध उत्तर भारत में, दक्षिण भारत में सारे ही क्षेत्रों में घूमे हुए थे। लोगों से, शासकों से वे इस कदर जुड़ चुके थे कि लोगों को लगता था कि भाई बुद्ध तो बिल्कुल ही हमारे हैं। अब जैसे ही लोगों को पता चला कि भाई बुद्ध नहीं रहे, तो सारे जो शासक थे, लगभग लगभग यहाँ पे आठ शासक पहुँच गए कि भाई बुद्ध की शरीर हमें दो, हम भाई इनकी जो अंतिम क्रिया के कलाप है हम करेंगे। अब समझिए यही सबसे बड़ी समस्या का कारण है। और शरीर एक है, लेने वाले आठ आठ यहाँ पे पहुँच गए, तो क्या शरीर को काटा तो नहीं जाएगा। तो यही हुआ कि बुद्ध को जहाँ पे, ठीक है, मोक्ष की प्राप्ति है कुशीनगर में, उनके असली शरीर को भाई वहीं रहने दिया जाए, लेकिन जो भी उनसे संबंधित जो भी प्रतीक है, जैसे उनका खड़ा हो गया, बाल हो गया, नाखून हो गया, ठीक है, उनका मतलब समझ रहे हैं ना, पादुका हो गया, इन सारे ही चीज़ों को हम लोग आपस में बांट लेंगे और फिर उसकी हम लोग आगे चल के पूजा करेंगे। तो मेन जगह, मतलब मेन जो कारण था यही था कुशीनगर में, ध्यान रखिएगा, आठ जगहों पे, आठ जगहों के यहाँ पे शासक पहुँच गए। अब जो भी शासक मान के चलिए कोई अगर इनका भिक्षा पात्र अगर लेके जा रहा है तो धीरे धीरे, ठीक है, स्तूपों में इस भिक्षा पात्र को रखा जाने लगा, कई सारा स्तूप ऐसे करके यहाँ पे एक्सपेंड होने लगा। देख रहे हैं यहाँ पे यूरेनियम के नाभिक की तरह फैलने लगा, फैलने लगा। तो आई होप आप लोग समझ चुके होंगे। और दूसरी हम लोग बात करते हैं इसकी संरचना को लेके, इसकी संरचना या फिर इसकी विशेषताएं, किस प्रकार से इसका निर्माण किया जाता था, अभी हम लोग समझ जाएंगे विशेषताएं। इसके बाद देखेंगे तो इन स्तूपों का कुछ प्रकार भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, प्रकार, ठीक है, जैसे कि कई प्रकार का है, शारीरिक स्तूप है, उद्देशिका है, संकल्पित है, ठीक है, ये कई प्रकार का स्तूप होते हैं, हर स्तूपों का अलग-अलग उद्देश्य होता है। इसमें हम लोग बात करेंगे फिर प्रमुख स्तूपों की, प्रमुख स्तूपों की। तो चलिए बारी बारी से हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इसकी संरचना को लेके, चूँकि यहाँ पे अर्थ में तो आप लोगों ने देख ही लिया क्या है। अब हेडिंग डालिए, सब हेडिंग डालिए, संरचना या फिर इसकी विशेषताओं के रूप में आप समझ सकते हैं, विशेषताओं के रूप में आप समझ सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बिल्कुल आपको मेरे साथ पैरेलल चीज़ों को बनाना है ताकि आप लोग क्लास रूम में ही समझ जाएं। तो देख पा रहे हैं यहाँ पे सबसे पहले एक लाइन खींचना है। ये लाइन नहीं है, बेसिकली एक आधार है, ठीक है। इसी आधार पे देखेंगे तो ऊपर से एक अंड आकार का अर्धचंद्रकार ऐसे यहाँ पे होता है, देख रहे हैं ना, गुंबद की तरह। इसको बोला जाता है अंड, यहाँ पे बोला जाता है अंड, ठीक है। और ये अंड जिस पे यहाँ पे टिका हुआ है, ये जो भाग है, ध्यान से आप लोग देखते चलिए, इसको बोला जाता है मेघी, मेघी या इसी को चबूतरा बोला जाता है, चबूतरा, जिस पर ये अंड टिका होता है। अब ये बिल्कुल ही ठीक है हॉलो स्फीयर टाइप का मामला होगा, बिल्कुल बीच में यहाँ पे खाली जगह होगा। ये जो देख रहे हैं ये, ये ईंटों का, ईंटों से यहाँ पे इसका निर्माण किया जाता है, छत टाइप का समझ सकते हैं, बीच में जो कि खाली जगह है, जैसे मंदिर वगैरह होता है ना, मंदिर मस्जिद, ठीक है। तो इसका जो निर्माण जो किया जाता है ईंटों से, ईंटों से निर्माण इसका किया जाता है। अब जस्ट इसके नीचे देखेंगे आपको, ठीक है, मिल जाएगा प्रदक्षिणा पथ। ये वास्तव में क्या है, तो ये ऐसे है, गोलाकार है, ध्यान रखिएगा गोलाकार है। चूँकि यहाँ पे टू डी मेरे पास, ठीक है, एक पेपर है तो इसमें मैं थ्री डी में नहीं दिखा सकता हूँ, लेकिन एक गोलाकार आपको थ्री डी में समझना है, ठीक है। ये वाला भाग ऊपर होगा, तो ये वाला जो भाग कहला जाता है प्रदक्षिणा पथ, प्रदक्षिणा पथ। प्रदक्षिणा पथ मतलब मंदिरों वगैरह में जैसे लोग क्या करते हैं, मतलब हिंदू धर्म के लोग चक्कर करते हैं, ठीक है, मंदिरों का चक्कर काटते हैं, तो वैसे ही बौद्ध धर्म से संबंधित लोग यहाँ पर क्या करते हैं, इसकी चक्कर लगाते हैं इस स्तूप की। तो ये होता है प्रदक्षिणा पथ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे होता है वेदिका, वेदिका जिसपे पूरा का पूरा कह सकते हैं टीका होता है, वेदिका, ठीक है। इसी में यहाँ पे रेलिंग लगा होता है, रेलिंग, ताकि जब कोई प्रदक्षिणा पथ ये जो है करे तो कोई गिर ना जाए, तो रेलिंग लगा रहता है, पत्थर का यहाँ पे रेलिंग होता है, पत्थर का रेलिंग लगा होता है, ठीक है। अब इसके बाद देखेंगे तो यहाँ पे मेन में एंट्री करने के लिए यहाँ पे चारों दिशाओं में होता है तोरण द्वार, तोरण द्वार चार दिशाओं में होता है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए एक डायरेक्शन ही हो गया, दो इधर हो गया, तीन और ऊपर चार, माने चारों ही दिशाओं से आप एंट्री यहाँ पे ले सकते हैं, तोरण द्वार यहाँ पे होता है। अब आइए सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे अंड के ऊपर यहाँ पे देखेंगे तो बौद्ध धर्म का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट यही होता है जिसको बोला जाता है हर्मिका, हर्मिका, ठीक है। इसमें क्या होता है ध्यान रखिएगा, तो हर्मिका में यहाँ पे अवशेष रखे जाते हैं। किसके अवशेष? तो बुद्ध, और जो भी बुद्ध के प्रिय जो शिष्य जो हुए हैं, जो बौद्ध धर्म को आगे लेके गए हैं, उनकी दांत हो गया, नाखून हो गया, चरण पादुका हो गया, ठीक है, भिक्षा पात्र हो गया, छोटे छोटा टुकड़ा इसमें यहाँ पे ध्यान रखिएगा रखा जाता है, ठीक है। पेटीनुमा एक संरचना होता है, इसी के ऊपर आपको देखने के लिए मिल जाएगा एक डंडे, जिसको बोला जाता है इसको यष्टि, और यष्टि के ऊपर यहाँ पे छत्र लगा होता है। इसमें तीन डंडी छोटी छोटी यहाँ पे लगी रहती है। अब इसका तीनों का तीनों, ठीक है, जो डंडी है जिसको छत्र बोला जाता है, इसका कुछ प्रतीकात्मक चिन्ह होता है, जैसे कि एक होता है श्रद्धा, सम्मान, उसके बाद हो जाता है यहाँ पे उदारता, श्रद्धा, सम्मान, उसके बाद हो जाता है यहाँ पे उदारता। तो कुल मिला के यही है संरचना, स्तूप की संरचना, ठीक है। तो थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है कि यह अर्धवृत्ताकार संरचना है, अर्धवृत्ताकार संरचना है, बिल्कुल मैंने कैसे दिखाई दे रहा है, एक उल्टा बॉल के टाइप, उल्टा कचोरे के टाइप, ठीक है, उल्टा कटोरा के भांति, उल्टा कटोरा की भांति, ठीक है। ईंट और पत्थर से इसका निर्माण किया जाता है, ईंट और पत्थर से इसका निर्माण किया जाता है। इसमें अलंकरण का भी प्रयोग खूब किया जाता है। अलंकरण का जो प्रयोग है खासकर तोरण द्वार में, जो तोरण द्वार है इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और जो अलंकरण का प्रयोग किया जाएगा तोरण द्वार में, ध्यान रखिएगा, इसमें जो भी चित्र बनाया जाता है बुद्ध से संबंधित, खासकर बुद्ध से संबंधित जो जातक कथाएं हैं, जातक कथाओं को इसमें वर्णन किया जाता है कि बुद्ध छोटे में कैसे थे, ठीक है, ऐसे, ठीक है, सब यहाँ पे बताया जाता है। हाथी का चित्र, फूल पत्तियों का चिन्ह, ठीक है, सब यहाँ पे इंडिकेट किया जाता है इस तोरण द्वार में। तो आशा करते हैं इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा। पूरा पूरा यही था संरचना विशेषताएं। अब यहाँ पे कुछ हम लोग देख लेते हैं, कुछ इसका प्रकार था, ठीक है, तो प्रकार को मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। जैसे नंबर वन हम लोग बात करें यहाँ पे शारीरिक स्तूप, नाम में ही सारा का सारा राज छुपा हुआ है। शारीरिक स्तूप, शारीरिक स्तूप में, ठीक है, देखेंगे तो बुद्ध से संबंधित जो भी उनके शरीर से संबंधित चीज़ें यहाँ पे रखी जाती है। जैसे मैं बताया था दांत हो गया या फिर बाल हो गया, ठीक है, नाखून हो गया, तो सब यहाँ पे रखा जाता है शारीरिक। उसके बाद होता है एक और होता है पारिभौगिक स्तूप। पारिभौगिक स्तूप, पारिभौगिक स्तूप में देखेंगे तो इसमें चरण, बुद्ध का जो चरण हो गया, खड़ाव जिसको बोलते हैं ना, चरण, पादुका। अब बुद्ध ही नहीं है, मैं बार बार जब बुद्ध बोल रहा हूँ तो उनके शिष्यों को भी शामिल करके चलना है। या फिर यहाँ पे भिक्षा पात्र हो गया।
पारिभौगिक। उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा कुछ उद्देश्य का, जो किसी न किसी उद्देश्य के लिए यहाँ पे बनाया गया उद्देश्य का स्तूप। जैसे कि यहाँ पे कोई बड़ा नाम ले लीजिए बुद्ध धर्म का, सारनाथ, लुम्बिनी, ठीक है, बोध गया, बोध गया। इसके अलावा एक होता है संकल्पित स्तूप, संकल्पित स्तूप, इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगी, ठीक है, बौद्ध तीर्थ स्थलों के संबंधित, बौद्ध तीर्थस्थल जहाँ पे मौजूद है, ठीक है। अब आइए बात करते हैं हम लोग को यहाँ पे कुछ प्रमुख स्तूपों की, ध्यान रखिएगा कुछ प्रमुख स्तूपों की। तो कुछ प्रमुख स्तूपों में जैसे कि सब यहाँ पे नाम लिखा है, सारनाथ हो गया, लुम्बिनी हो गया, बोध गया, सांची का स्तूप, सब यहाँ पे कुछ प्रमुख स्तूपों में, ठीक है, आपको मेंशन कर देना है। चलिए अब आइए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यहाँ पे बिहार की, चैत्य बिहार की। तो आपको सेट सब हेडिंग डालना है चैत्य बिहार, चैत्य बिहार, ठीक है। चैत्य का मतलब आप लोग थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए, ठीक है। चैत्य का मतलब होता है पूजा गृह, पूजा गृह, ठीक है। जैसे कि ये आपको स्तूप में भी देखने के लिए मिल जाएगा, और उसके अलावा बिहार के अंदर में भी यूपीएससी का पूछा गया प्रश्न है ये, ठीक है, ध्यान रखिएगा यूपीएससी के द्वारा पूछा गया प्रश्न है। तो पूजा गृह चैत्य स्तूप में भी और बिहार में भी, जैसे यहाँ पे है बना हुआ है तो बीच में जो भाग है जहाँ पे बुद्ध की मूर्ति वगैरह रखी जाती है, चैत्य उस, उसको बोला जाता है, ठीक है। ठीक वैसे ही बिहारों में भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी, जहाँ बिहार होता है भिक्षुक लोग रखते हैं, समझ सकते हैं ना, अगर वहाँ पे कोई स्तूप नहीं बना है या फिर बरसात के दिनों में दिक्कत हो उनको बाहर निकलने में, तो बुद्ध की पूजा करने के लिए, पूजा अर्चना करने के लिए बिहार के अंदर ही बना होता है। तो एक होता है यहाँ पे विहार, ध्यान रखिएगा विहार, इसको बोला जाता है गुफा विहार, गुफा विहार, क्योंकि ये गुफाओं में, ठीक है, गुफा नुमा आकृति में ही इसको, ठीक है, सेटल किया जाता है, खासकर पहाड़ों को काट काट के, और दोनों को मिला देंगे तो बन जाएगा ये गुफा स्थापत्य का अंग, गुफा स्थापत्य का अंग। अब यूपीएससी कैसे प्रश्न पूछा था कि जहाँ चैत्य होता है वहाँ विहार होता है, ठीक है, जहाँ विहार होता है वहीं चैत्य होता है, जहाँ स्तूप होता है वहीं चैत्य होता है। तीन टाइप का स्टेटमेंट हो गया। अब प्रश्न पूछ दिया था ऑल एबव, ठीक है, तो आप समझ गए होंगे। तो आपको कंसेप्चुअल, ठीक है, अच्छे तरीके से आपको पढ़ाई करनी है, अब यही है, ठीक है। अब थोड़ा इसकी संरचना के बारे में हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे क्या होता है, ठीक है। तो शुरुआत में देखेंगे ना तो पहाड़ों को काट के कुछ इस टाइप का वृत्ताकार आपको वृत्त के रूप में कुछ इस टाइप का आपका संरचना देखने के लिए मिल जाएगी, ठीक है। ये होता था प्रवेश द्वार, ये होता था प्रवेश द्वार।
प्रवेश द्वार। अब सपोज करिए थ्री डायमेंशनल में एक बहुत बड़ा कोई चट्टान है, ठीक है, चट्टान को काटा गया है तो उसमें एक, ठीक है, प्रवेश द्वार तो बनाया जाएगा ना उसके अंदर घुसने के लिए। अंदर कच्छा होता था, बहुत सारा जो कच्छा जो बनाया जाता था रूम, ठीक है, आयताकार रूम इसमें होता था शुरुआती तौर पे। बाद में ये बहुत बड़ा आयताकार ही बनाया जाने लगा, ठीक है, आयताकार, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके दीवारों पे ताकि साफ सुथरा दिखे पॉलिश चढ़ाया जाता था, दीवारों पे पॉलिश लगाया जाता था, ठीक है, पॉलिश लगाया जाता था। और जो भी ये प्रवेश द्वार था, देख रहे हैं ना, ये पिलर जो होता था, इसमें लकड़ी का पत्थर का जो पिलर होता था, इसमें अलंकरण किया जाता था, अलंकरण खासकर इसमें पशुओं की आकृति को बनाया जाता था, पशुओं की आकृति को इसमें बनाया जाता था, ठीक है। अब आइए हम लोग प्रमुख गुफा विहारों की बात करते हैं। इसी के अंतर्गत प्रमुख गुफा विहार, ठीक है, प्रमुख गुफा विहार। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है, अब बराबर की पहाड़ी की। बराबर की पहाड़ी बिहार में ही स्थित है, ठीक है, बराबर की पहाड़ी। इसमें दो गुफा बहुत ही फेमस है। पहला तो था यहाँ पे सुदामा गुफा और दूसरा था यहाँ पे कर्ण चौपड़ गुफा, कर्ण चौपड़ गुफा। ये दोनों ही गुफाओं में शुरुआती तौर पे देखेंगे तो आजीवक संप्रदाय के लोग रहते थे, आजीवक संप्रदाय के लोग यहाँ पे रखते थे। अब समझ रहे हैं ना, आपको मैं एक कॉन्सेप्ट में समझाता हूँ। देखिए यहाँ पे जब बुद्ध और जैन धर्म का जब आगमन हुआ तो आपको क्या लग रहा है कि बुद्ध और जैन समाज में आए और अच्छी अच्छी बातें करने लगे छठी शताब्दी ईसा पूर्व में और फेमस हो गए? देखिए ऐसा नहीं होता है, ठीक है। बुद्ध और जैन से पहले ही देखेंगे तो उस समाज में जो भी कुरीतियाँ, धर्म कांड, आडंबर, ठीक है, जो भी सारी कुरीतियाँ मौजूद थी, उन्हीं सारी चीज़ों को बुद्ध और जैन धर्म ने, ठीक है, अपने लॉजिकल तार्किक माध्यम से, ठीक है, उसको उठाने का प्रयास किया और इसमें लोग सफल हो गए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि पहले लोगों ने प्रयास नहीं किया। ऑलरेडी, ठीक है, जब वेदों की विशद व्याख्या की गई, बहुत ही उसका कह सकते हैं ना कर्मकांडीय जब व्याख्या की गई अलग अलग समय में, ठीक है, अलग अलग ब्राह्मण लोगों के द्वारा जब किया गया, तो ऑलरेडी देखेंगे तो उपनिषदीय जब चिंतकों का जब आगमन होगा, उपनिषदीय चिंतकों ने इसी में पूरी तरीके से लॉजिकल तरीके से, तार्किक तरीके से अपनी बातों को रखा, जो कि इस कर्मकांड या फिर जो, ठीक है, नैरो माइंड से जो भी इस ब्राह्मण धर्म की व्याख्या कर रहे थे वो उसका जवाब दे ही नहीं पा रहे थे, उपनिषदों का जवाब दे ही नहीं पा रहे थे। ठीक वैसे ही देखेंगे तो बीच के समय में लगभग 500 से 600 विचारधाराएं आई। उसी में था एक आजीवक संप्रदाय मक्खली गोसाल के द्वारा, मक्खली गोसाल के द्वारा एक किया गया, तो ये कुछ फेमस हुआ। एक और विचारधारा का नाम है लोकायत संप्रदाय। लोकायत, इसके नाम से आप लोग भली भांति परिचित होंगे, ठीक है, चारवाक के द्वारा, चारवाक के द्वारा भी लाया गया। तो ये लोग बहुत अधिक फेमस नहीं हुआ, बुद्ध और जैन क्या हो गया, फेमस हो गया। तो आपको ध्यान रखना है, उसी से संबंधित है यहाँ पे आजीवक संप्रदाय, ठीक है, आजीवक संप्रदाय, ठीक है, मखली गोसाल के द्वारा। तो यहाँ पे, ठीक है, इसके जो लोग थे ये यहाँ पे रहते थे, जैसे कि नाम सुना होगा आपने बिंदुसार आजीवक संप्रदाय को मानता था, ठीक है। उसके बाद कुछ और भी नाम है, जैसे कि हम लोग बात करते हैं नागार्जुनी पहाड़ी को, नागार्जुनी पहाड़ी को इसमें दो शासकों ने बनवाया, ध्यान रखिएगा दो शासकों ने। या यहाँ पे एक तो यहाँ पे बराबर में नाम आ जाएगा अशोक का, और यहाँ पे एक नाम होगा अशोक का, और दूसरा नाम होगा यहाँ पे दशरथ का, उसके पौत्र दशरथ का, ठीक है। तो अशोक के द्वारा तीन जो बनाया गया है, जैसे कि पहला है यहाँ पे गोपी गुफा, सॉरी गोपी गुफा नहीं होगा, ठीक है, आ, लोमस ऋषि की गुफा, लोमस ऋषि की गुफा, ध्यान रखिएगा। उसके अलावा हो जाएगा वर्थिका की गुफा, उसके अलावा हो जाएगा विश्वामित्र की गुफा, विश्वामित्र की गुफा। ये सब यहाँ पे अशोक के द्वारा बनाया गया। तीन वैसे ही यहाँ पे दशरथ के द्वारा भी निर्माण किया गया है, जैसे कि गोपी गुफा, गोपी गुफा, ठीक है, और भी हो जाएगा वेदांतिका की गुफा, वेदांतिका की गुफा, ठीक है, और हो जाएगा बहायक की गुफा, बहायक की गुफा, ठीक है। तो यहाँ पे दशरथ के द्वारा जो भी चैत्य और विहार का निर्माण कराया गया था, वहाँ भी इस चीज़ को हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया, ठीक है। तो पूरा पूरा यही है, इसका आयतकार दे दे यही है संरचना, देख रहे हैं ना यहाँ पे, ये जो चैत्य और विहार का, इसका बेलनाकार छत भी होता था, बेलनाकार छत, ठीक है, बेलनाकार छत का इस पर निर्माण कराया जाता था। अब यही आगे चल के देखेंगे पाल शासकों के समय तो चैत्य और बिहार हो गया, खासकर बिहार की संरचना बड़े ही स्तर पर यहाँ पे कराई जाती है। लोमस ऋषि की गुफा में आपको देखने के लिए मिल जाएगा अलंकरण, अलंकरण किया गया है, ठीक है, अलंकरण, इसमें नक्काशी किया गया है, नक्काशी, ठीक है। चलिए अब आइए हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट यहाँ पे लोक कला को लेके या फिर मूर्ति कला को लेके। लोक कला आप लोग हेडिंग डालिए, क्योंकि आप स्वतंत्र जो कलाकार हैं, लोक कला, लोक कला, तो लोक कला में हम लोगों ने देखा हुआ था कि इसमें स्तंभ के ऊपर, स्तंभ के ऊपर पशु आकृति का इसमें निर्माण भी किया गया था, पशु आकृति का निर्माण भी इस पे किया गया था, जो कि पूरा पूरा मैंने इसको कंप्लीट आप लोगों को करा दिया है, ठीक है। अभी मैंने कराया हुआ था खासकर उस मूर्ति कला को लेके, सारनाथ मूर्ति कला को लेके। दूसरा है यहाँ पे स्वतंत्र कलाकार द्वारा, स्वतंत्र कलाकार द्वारा निर्मित मूर्तियाँ, निर्मित मूर्तियाँ, ठीक है। तो अब इसको थोड़ा आप लोग समझने की कोशिश कीजिए। स्वतंत्र कलाकार द्वारा निर्मित मूर्तियाँ, ठीक है। अब इसमें देखेंगे तो बहुत सारा जो बहुत ही बड़ा बड़ा हो सकता है, यहाँ पे मैं लिख दूँ कि विशाल, यहीं पे हम देख लोग देख सकते हैं विशाल आकर्षक, शरीर पर एकदम कपड़ा डाले हुए कुछ कुछ मूर्तियों में लगता है कि वर्तमान टाइप का आभूषण पहने हुए, एकदम पॉलिश लगा हुआ है उन मूर्तियों में। सारी आपको विशेषताएं देखने के लिए मिल जाएगी, ठीक है। बड़ा बड़ा आकर्षक, शरीर पर कपड़ा डाले, आभूषण पहने हुए पॉलिशदार मूर्ति आपको देखने के लिए मिल जाएगी। और इसमें सबसे बड़ी खासियत एक स्वतंत्र कलाकारों के द्वारा बनाया जा रहा है, तो इसमें भारतीय जनजीवन को दिखाए जाने का प्रयास किया जाता था। भारतीय जन जीवन को दिखाए जाने का प्रयास किया जाता था। साथ में देवी देवता, जिस किसी देवी देवता को मानते थे उसका भी चित्रण करने का ये लोग प्रयास करता था। जैसे कि इसमें सबसे बड़ी मात्रा में जो मूर्ति मिली है यक्ष और यक्षिणी की मूर्ति, यक्ष और यक्षिणी, यक्ष और यक्षिणी को माना जाता है उस समय में, ठीक है, ये लोग, ठीक है, धन धान्य भर देने वाले, ठीक है, मतलब लोगों की इच्छाओं पूरा करने वाले यक्ष और यक्षिणी होते थे। तो इसकी लोग उस समय खूब अच्छी मात्रा में, ठीक है, पूजा करते थे। कुछ मूर्तियाँ मिली हुई है, जैसे कि पटना में, पटना में आपको दो जगह ये मूर्ति देखने के लिए मिल जाएगी। पहला तो यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, लोहानीपुर में, लोहानीपुर में यहाँ पे यक्ष की मूर्ति है, जो मेल है यक्ष की मूर्ति मिला हुआ है, ठीक है, नग्न रूप में, नग्न रूप में। वहीं पटना में जो दूसरा जो मिला हुआ है बेहद ही शानदार, दीदारगंज से, दीदारगंज से यहाँ पे यक्षिणी की मूर्ति मिली हुई है, यक्षिणी की मूर्ति मिली हुई है, एकदम नारी सौंदर्य को ये इंडिकेट कर रही है, नारी सौंदर्य को इसमें दर्शाया जा रहा है। चमकीला एकदम पेंट एकदम लगा हुआ है। और जितना भी यक्ष यक्षिणी की मूर्ति मिली है उसमें एक चीज़ कॉमन होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है, कि चमकदार बलुआ पत्थर का, बार बार मैं लिखूंगा नहीं, यहीं पे हेडिंग डाल देता हूँ, चमकदार ठीक है, या फिर इसमें बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया है, बलुआ पत्थर का प्रयोग इसमें किया गया है। इसकी अगर ऊंचाई की बात करें तो लगभग आइडियल कंडीशन में साढ़े पाँच फीट, साढ़े पाँच फीट ऊंची ये मूर्ति मिली हुई है। उसी प्रकार से देखेंगे तो मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, ठीक है, एक जगह का नाम है बेसनगर, बेसनगर, यहाँ से आपको यक्षिणी की मूर्ति मिल जाएगी। ठीक वैसे ही, ठीक है, एकदम सुंदर, ठीक है, नारी सौंदर्य को एकदम दिखा रहे, थोड़ी इसकी हाइट अधिक है, 6.7 फीट के आसपास। वैसे ही यहाँ पे परखम, ठीक है, यूपी, यूपी के मथुरा में आपको देखने के लिए मिल जाएगी। मथुरा में यहाँ पे यक्ष की मूर्ति मिली है, यक्ष की मूर्ति बिल्कुल मौर्यकालीन वेशभूषा को इसमें दिखाया गया है, मौर्यकालीन, ठीक है, वेशभूषा को दिखाया गया है। लगभग सात फीट ऊंची ये मूर्ति मिली हुई है, ठीक है, यक्ष की मूर्ति है। इसके अलावा आपको और भी है यूपी में, राजघाट में, यूपी में, ठीक है, राजघाट में, वाराणसी में, वाराणसी में इसमें तीन प्रमुख, तीन प्रमुख मुखों वाला यक्ष की मूर्ति मिली है, ध्यान रखिएगा, यक्ष की मूर्ति यहाँ पे मिली हुई है। तो ऐसे कुछ एग्जाम्पल के रूप में आपको कोट कर देना है, ठीक है, इसी टाइप का आपको प्रेजेंटेशन देते चलना है। इसके अलावा देखेंगे कुछ अन्य मूर्तियों के बारे में जो स्वतंत्र कलाकारों के द्वारा बनाया जाता था, अन्य मूर्तियों में जो कि आम जनजीवन को भी ध्यान में रखा जाता था। इसमें देखेंगे ना तो कोई ये जो थे विशेषज्ञ नहीं होते थे, कोई मूर्ति के विशेषज्ञ नहीं होते थे, जो भी स्थानीय जो लोग थे, स्थानीय जो लोग थे उन्हीं के द्वारा इसका निर्माण किया जाता था। और इसमें सबसे बड़ी मात्रा में टेराकोटा का प्रयोग किया जाता था, टेराकोटा का प्रयोग किया जा, जाता था। जैसे कि इनके द्वारा जो निर्मित कुछ प्रमुख वस्तुएं हैं, जैसे कि यहाँ पे देवता, खिलौना, एकदम हड़प्पा काल टाइप का आपको दिखाई देगा, ठीक है, खिलौना, आभूषण, ठीक है, इसके अलावा मनका, मनका, ठीक है, सब आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी। जैसे कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल देख लेते हैं। पटना में बुलंदी बाग से, पटना में बुलंदी बाग से यहाँ पे नारी हो जाएगा या बालक की मूर्ति मिली है, बालक की मूर्ति। पटना में ही कुम्हरार से, कुम्हरार से हंसते हुए, हंसते हुए लड़के और लड़की का चिन्ह, माने लड़के और, ठीक है, लड़की का चित्र मिला हुआ है, लड़के और, ठीक है, लड़की का यहाँ पे चित्र मिला हुआ है। उसी तरीके से यहाँ पे देहरादून, अब देहरादून जंगल वाला इलाका है, ठीक है, और जंगलों में भारी मात्रा में हाथी पाए जाते हैं। कालसी से, ठीक है, वहाँ पे हाथी के चित्र मिला हुआ है, हाथी का चित्र। उसी तरीके से है यहाँ पे लोहानीपुर, लोहानीपुर में, ठीक है, पटना से ध्यान रखिएगा, पटना के लोहानीपुर में ध्यान रखिएगा, यहाँ पे जैन तीर्थंकर की मूर्ति मिली है, जैन तीर्थंकर की मूर्ति मिली हुई है। उसी प्रकार से धौली उड़ीसा के क्षेत्रों में हाथी का चित्र, चूँकि उधर भी बड़ी मात्रा में जंगल पाए जाते हैं, हाथी का चित्र आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो ये सब एग्जाम्पल आप लोगों को ध्यान रखना है और एग्जाम में मैं बार बार कह रहा हूँ, ठीक है, इसे मेंशन भी अच्छे तरीके से करना है। अब आइए हम लोग बात करते हैं इसकी आलोचनात्मक समीक्षा की, आलोचनात्मक परीक्षण, कैसे आपको आलोचना करनी है, आलोचनात्मक परीक्षण ध्यान रखिएगा, आलोचनात्मक परीक्षण, या एक मैं और सब हेडिंग इसी के अंदर कर देता हूँ, ठीक है, विदेशी प्रभाव, क्योंकि यहाँ पर प्रश्न बदल भी सकता है कि विदेशी प्रभाव क्या देखने के लिए मिलता है, तो इसी के अंतर्गत वो कवर हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हम इसकी बात करेंगे भूमिका की, ठीक है, थोड़ा बहुत आपको इंट्रोडक्शन दे देना है कि यहाँ पे विदेशी प्रभाव के अंतर्गत यहाँ पे ईरानी प्रभाव इसमें दिखाया गया है, ईरानी प्रभाव, ठीक है, इसमें दिखाया गया है। दिखाया क्या गया है, मैंने बहुत सारे इतिहासकारों के द्वारा यह आरोप लगाया जाता है कि जो मौर्य काल में जो भी यहाँ पे चित्र, मौर्य काल में जो भी यहाँ पे चित्र जो बन रहा था वो ईरानी प्रभाव इसमें बहुतायत मात्रा में देखने के लिए मिला। इसीलिए बोलता है लोग कि ईरानी जो, ठीक है, वास्तुकला का ही एक तरीके से यहाँ पे क्या किया गया, कॉपी किया गया, कॉपी पेस्ट किया गया है मौर्य कला में। तो अब यहाँ पे आपको तर्क देना पड़ेगा। तर्क में आपको दो भाग में डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है, एक तो हो जाएगा पहला पक्ष में और दूसरा हो जाएगा यहाँ पे विपक्ष में, क्योंकि बैलेंस करके लिखना होगा। पक्ष की बात करें तो कुछ लोग हैं, कुछ इतिहासकार हैं, जैसे कि जॉन मार्शल का नाम आएगा, सब विदेशी इतिहासकार है ना, कभी भारतीयों को महत्व नहीं देगा ये लोग। जॉन मार्शल, मार्शल एक हो जाएगा बस्सी बाउन, बस्सी बाउन। ये लोग देखो यहाँ पे क्या करता है, लॉजिकल तरीके से बातों को रखने का प्रयास करता है, ठीक है, कि जो भी यहाँ पे ईरानी जो प्रभाव है, ठीक है, खासकर राजप्रसाद में, या फिर स्तंभ की संरचना हो गया, या फिर जो भी यहाँ पे पत्थर की जो मूर्ति मिली है, बहुतायत मात्रा में पत्थर की मूर्ति मिली हुई है, उल्टा कमल मिला हुआ है, उल्टा कमल, या जो भी चमकीला पॉलिश, चमकीला पॉलिश जो भी यहाँ पे मिला हुआ है, सब एक किसी न किसी रूप में देखेंगे तो ये तो पहले से यहाँ पे, ठीक है, ईरानी साम्राज्य में मौजूद था। ईरानी साम्राज्य मतलब समझ रहे हैं ना, यहाँ पे उस समय नाम आप लोगों ने सुना होगा, हखमनी साम्राज्य इसको बोला जाता है, हखमनी साम्राज्य। इंग्लिश में उसी को आर्किमिड, आर्कमेनियम साम्राज्य बोला जाता है, आर्केमिनियम साम्राज्य। इसी साम्राज्य को सिकंदर रौंदता हुआ, ठीक है, भारत आया हुआ था। तो ध्यान रखिएगा, इसी साम्राज्य को, हखमनी साम्राज्य को सिकंदर ने पूरी तरीके से रौंद डाला हुआ था। तो उल्टा कमल यहाँ पे। अब आपको यहाँ पे विपक्ष में बताना है कि देखो भाई ठीक है, ठीक है, ऐसा नहीं है यहाँ पे कि पूरी तरीके से यहाँ पे कॉपी ही किया गया है। क्योंकि समकालीन अगर सभ्यताएं हैं, जैसे कि हड़प्पा काल का समकालीन जो सभ्यता था, मिस्र की सभ्यता था, तो थोड़ी बहुत हमें समानता देखने के लिए मिलती है। लोग आते हैं जाते हैं, एक दूसरे से लोग व्यापार भी करते हैं, तो कुछ भाई उन लोगों ने हमारी चीज़ों को जाना, हमने कुछ उनकी चीज़ों को जाना, तो इस टाइप का यहाँ पे लगा ही रहता है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि देखो, जो भी यहाँ पे तुम लोग राजप्रसाद की बात कर रहे हो, पाटलिपुत्र में जो राजप्रसाद बना था बिल्कुल यहाँ पे स्वतंत्र बना हुआ था। स्वतंत्र का मतलब कि जो भी यहाँ पे पिलर लगाया गया था, पिलर में किसी प्रकार का छत जो था, ध्यान रखिएगा, टिका नहीं था। पिलर के ऊपर कुछ बनाया नहीं गया था, पिलर के ऊपर कोई आकृति यहाँ पे नहीं है। लेकिन यहाँ पे, यहाँ के राजप्रसाद में पिलर के ऊपर आकृति यहाँ पे बनाई गई थी। दूसरा बताना है यहाँ पे स्तंभ को लेके कि यहाँ पे जो स्तंभ जो पाया गया है, इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा कि बहुत सारा टुकड़ा इसमें जुड़ा हुआ है, टुकड़ों टुकड़ों में लगेगा। लेकिन यहाँ पे जो स्तंभ मिला हुआ है, लगेगा दूर से देखेंगे तो एक आसमक है, एक ही पत्थर में लगेगा, एक ही बना हुआ है। और तीसरा, स्तंभ के ऊपर पशु की आकृति, स्तंभ के ऊपर देखेंगे तो पशुओं की आकृति यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी, जो कि यहाँ पे इस हखमनी साम्राज्य में आपको देखने के लिए नहीं देखने के लिए मिलेगी। ठीक है, तो स्तंभ के ऊपर ध्यान रखिएगा पशु। और तो और यहाँ पे कुम्हरार में देखेंगे तो कुछ पे पशु भी नहीं है, कुम्हरार में देखेंगे तो कुछ पशुओं की भी आकृति यहाँ पे नहीं आपको दिखाई देगी। यहाँ पे जो तना है, मैंने बताया था गवादामुख, यहाँ पे आपको सपाट देखने के लिए मिलेगा, तना सपाट। और यहाँ पे पिलर कुछ इस टाइप का दिखता था, इसे सीधे, ठीक है, सीधे खड़ा एकदम इस टाइप का। ठीक है, कमल के बारे में हम लोग बात करें यहाँ पे कि कमल में क्या दिक्कत है, तो देखिए, ठीक है, उल्टा कमल तो यहाँ था, वहाँ भी है, लेकिन यहाँ के कमल में अलंकरण बहुत बड़ी मात्रा में किया जाता था, अलंकरण बहुत बड़ी मात्रा में किया जाता था। तो कुछ कुल मिला के आप देख रहे हैं ना यहाँ पे कि हर जगह जो कॉपी करने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है, ये कहीं ना कहीं निरर्थक साबित हो रही है। ठीक वैसे ही भारत के संविधान में भी आरोप लगता है कि भारत का संविधान उधार का थैला है, ब्रिटिश साम्राज्य का दिया हुआ, ठीक है, कह सकते हैं कि दान दक्षिणा है, बहुत सारे जो आरोप लगते थे मतलब आज तक लगते हैं। तो क्या ऐसा कहना पूरी तरीके से सही होगा? भारत ने पूरे विश्व का इतिहास को एकदम खंगाल डाला। भारत की, ठीक है, जो भी संविधान समिति के सदस्यों के द्वारा एक से एक विद्वान थे उसमें, और फिर भारत के अकॉर्डिंग चीज़ों को, अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को यहाँ पे रखा। तो अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को रखना वो भी कहीं ना कहीं देखेंगे, ठीक है, तो मौलिकता की श्रेणी में आएगा, बिल्कुल उसे कॉपी पेस्ट यहाँ पे नहीं कहा जा सकता है। तो यहाँ पे आपको समझना है कि समकालीन, आपको बताने की कोशिश करना है, समकालीन सभ्यता थी तो थोड़ी बहुत हो सकता है कि क्या पता कि उन्होंने हमारी चीज़ों को लिया हो, थोड़ा बहुत हमने भी, ठीक है, उनकी चीज़ों को लिया हो। कुल मिला के, ठीक है, एक बैलेंस उत्तर लिखने का प्रयास करना है। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं यहाँ पे समीक्षा की। समीक्षा में यहाँ पे आपको दिखाना है कि देखिए इसमें भारत में देख रहे हैं हम लोग, तो इसमें बहुत सारे मौलिक तत्वों का समावेश किया गया। मौलिक तत्वों का समावेश, जैसे कि कमल में अलंकरण किया गया, स्तंभ में पशुओं का चित्र बनाया गया, स्तंभ बिल्कुल एकात्मक थी। ऐसे हर एक जगह का आपको दिखाई, ठीक है, मतलब दिखाने की कोशिश करना है। खासकर इसमें राजकीय तत्वों को शामिल किया गया, राजकीय तत्व हो गया, या फिर इसमें आम जनजीवन को भी, आम जनजीवन को भी शामिल करने का भरसक इसने प्रयास किया, जो बिल्कुल ही देखेंगे, ठीक है, तो एक मौलिकता से एकदम भरा हुआ था। इतनी सारी बातें पर्याप्त है, एक दो लाइन में इसको आप, ठीक है, दिखाने की कोशिश करेंगे। अब आइए हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं धर्म के साथ संबंध। धर्म के साथ संबंध मौर्य कला का, और धर्म के साथ संबंध है तो उसमें समझ ही रहे होंगे आप लोग, ठीक है, कि सबसे अधिक जो था प्रचलित रूप में देखा जाए तो बौद्ध धर्म भी था, ठीक है, बौद्ध धर्म को राजकीय प्रश्रय यहाँ पे मिला हुआ था। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे बताने की प्रयास करना है। जैसे कि हम लोग बात करते हैं यहाँ पे स्तंभ का, स्तंभ शिलालेखों का, तो इसमें वैदिक धर्म से लेके, वैदिक धर्म से लेके बौद्ध धर्म तक की झलक मिलती है। बौद्ध धर्म तक की, ठीक है, झलक देखने के लिए मिलते, मिलती है। जैसे आगे चल के देखेंगे तो स्तंभों में, ठीक है, गरुड़ का चित्र भी आपको, ठीक है, बनाया जाने लगा। इसमें देखेंगे तो स्तूपों का देखिए भारी मात्रा में निर्माण किया गया, जो कहीं न कहीं धर्म के शानदार, ठीक है, धर्म के साथ संबंध दिखा रहा है। स्तूपों का निर्माण हो गया। फिर वही सारी बातें हैं, बुद्ध के जीवन को दिखाने का प्रयास किया गया, बुद्ध के जीवन को दिखाने का प्रयास किया गया, जातक कथाओं को दिखाने का प्रयास किया गया। साथ में यहाँ पे जो भी विहार है उसका बड़ी मात्रा में निर्माण किया जाने लगा, जो कहीं न कहीं, ठीक है, बौद्ध धर्म का ही प्रभाव है। सारनाथ स्तंभ की बात कर ले, सारनाथ स्तंभ की यहाँ पे बात कर लें, या फिर एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है यहाँ पे जैन दिगंबर की मूर्ति। जैन दिगंबर की जो मूर्ति में जो मिली है, कहीं ना कहीं यहाँ पे देखेंगे तो जैन धर्म का भी, जैन धर्म का भी आपको प्रभाव दिखाई देगा, ठीक है। इन सारी बातों को बड़ी ही खूबसूरती से आपको यहाँ पे लिखना है। और दूसरी बात यहाँ पे कर देना है, अशोक की चर्चा अगर आप नहीं करेंगे तो यहाँ पे ये सेगमेंट अधूरा रहेगा। तो अशोक आपको पता होना चाहिए कि खुद ही कलिंग के युद्ध के बाद से, कलिंग के युद्ध के बाद से, ठीक है, बुद्धम शरणम गच्छामि हो गया था, जियो और जीनो देख की राह पे चल पड़ा था। तो ये सब जो कामें करवा रहा है कहीं ना कहीं यहाँ पे, ठीक है, कलिंग युद्ध के बाद यहाँ पे अशोक के द्वारा ही यहाँ पे करवाया जा रहा है। इसीलिए अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए बौद्ध धर्म, या फिर अशोक ने एक और चीज़ चलाया था, धम्म, धम्म भी चलाया हुआ था। तो धम्म में अधिकतर जो प्रभाव है बौद्ध धर्म का ही है, ठीक है। इसका प्रचार प्रसार करने के लिए अपने बेटा और बेटी, उसका बेटा का नाम था, ठीक है, महेंद्र, उसके बेटी का नाम था संघमित्रा, संघमित्रा। इन दोनों को बोधि वृक्ष को लेके, पीपल वृक्ष को लेके कहाँ भेजा था? श्रीलंका भेजा हुआ था प्रचार प्रसार करने के लिए। तो देख रहे हैं यहाँ पे कैसे मौर्य कला पे धर्म का जो संबंध है किस तरीके से आप जोड़ सकते हैं, इसी को, इन सारी चीज़ों को आपको अच्छे से, ठीक है, बताना है। अब उसके बाद थोड़ा सा हम लोग का ये समीक्षा कर लेते हैं लास्ट में, ताकि आंसर आपका बैलेंस हो जाए। ओवरऑल इसकी समीक्षा बिल्कुल आप यहाँ पे स्वतंत्र है, समीक्षा कह लीजिए या फिर इसके आप निष्कर्ष भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि देखो हड़प्पा काल में सब चीज़ खत्म हो गया, लेकिन पहला जो प्रयास था उसकी जो निरंतरता है कहीं ना कहीं आज हमें वर्तमान समाज में देखने के लिए मिल रही है। किसी भी क्षेत्र में वास्तु हो गया या फिर वास्तुकला के क्षेत्र में, वास्तुकला के क्षेत्र में व्यापक सफलता हमें मिलती हुई नजर आ रही है, व्यापक सफलता मिलती हुई नजर आ रही है, ठीक है। चाहे हम लोग मूर्ति की बात करें, मूर्ति यहाँ पे व्यवस्थित रूप से बनने लगा, ठीक है, पूरा एकदम दिखने लगा भाई एक नाक है, आँख है, ठीक है, कान है, बहुत सारा इसमें नया समावेश भी करने का प्रयास किया गया। नया समावेश मतलब कहीं ना कहीं ये मौलिकता को इंडिकेट कर रहा है, मौलिकता को ये इंडिकेट कर रहा है। स्तंभ के ऊपर, स्तंभ के ऊपर, ठीक है, लोक कला को भी बल मिला, जैसे पशुओं की आकृति हो गया, आगे चल के बहुत सारे जानवरों की आकृति जो लोक कला स्वतंत्र कलाकारों के द्वारा बनाया जा रहा था वो भी यहाँ पे लगाया जाने लगा। इसका जो व्यापक आगे चल के यही जो रूप है, व्यापक जो रूप है आगे चल के अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग शैली के रूप में भी डेवलप हुआ। जैसे हम लोग बात करें जब सिकंदर आया तो हेलेनिस्टिक कला बहुत ही भारत के पश्चिम के क्षेत्रों की तरफ चल रही थी, तो उसी समय जब देखेंगे तो गंधार शैली का भी डेवलपमेंट होने लगा, जो कि ठीक है बिल्कुल देखा जाए तो यूनानी शैली से प्रभावित थी, यूनानी शैली से प्रभावित जिसको बोला जाता था हेलेनिस्टिक कला।
गंधार शैली। वैसे जब आएंगे गंगा के क्षेत्रों की तरफ, ठीक है, तो इधर उत्तर प्रदेश में हो जाएगा मथुरा शैली, मथुरा शैली, ठीक है, इसका भी डेवलपमेंट होने लगा। और आगे चल के जाएंगे दक्षिण भारत में, ठीक है, आंध्र प्रदेश की तरफ, तो उधर अमरावती शैली का भी विकास होने लगा। तो कुल मिला के ओरिजिन कौन है, यही है, देख पा रहे हैं ना आप। इसीलिए मौर्य कला को एक विभाजक के रूप में देखा जाता है कि पहले वाला तो ख़त्म हो गया, लेकिन आने वाला जो चीज़ है वो पूरी तरीके से मौर्य कला से संबंधित चीज़ें आज वर्तमान तक अगर देखें तो किसी न किसी रूप में, भले ही उसका लेवल, उसका स्तर, ठीक है, उसकी संरचना सब बदल चुकी है, लेकिन मूल रूप तो कहीं न कहीं उसी समय से दिया हुआ है जो मानव सभ्यता की परंपरा को, निरंतरता को यहाँ पे दर्शाता है। तो कुल मिला के यही था। देखिए मौर्य काल से संबंधित पूरा का पूरा मैंने कंप्लीट करा दिया। आप लोग अपना फीडबैक जरूर दें, ठीक है, इसमें क्या इंप्रूव करना चाहिए। वीडियो की लंबाई देखिए अधिक रहेगी रहेगी, ठीक है, नो डाउट, क्योंकि इतनी सारी जो चीज़ें हैं, कई सारे आप बुक पढ़ लेंगे तब भी जाके कहीं शायद नहीं मिलेगी, ठीक है। तो आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखना है, टाइम पे मत जाइए, ठीक है, इसकी क्वालिटी पे आप लोग फोकस देने का प्रयास करें, अपना फीडबैक दें। Thanks for watching, जय हिंद।